महिला ने एक नक्काशीदार चाकू निकाला और अपने नाखूनों को उदासीनता से काटने लगी। मैं वास्तव में कुछ नहीं जानता, शीत राजकुमार ने मुझे कभी कुछ नहीं बताया। मास्टर सालन, हमारा इरादा कभी भी आपको ठेस पहुंचाना नहीं था, हम बस इजीशा और पार्थेनन मंदिर को नियंत्रित करने की कोशिश कर रहे थे। वह आदमी डर के मारे रो रहा था। बेवकूफ, क्या तुम गंभीरता से सोचते हो कि तुम जैसे लोग इजीशा को नियंत्रित करने के लिए पर्याप्त चतुर हैं? क्या आपको लगता है कि अगर वह आपको मरवाना चाहती थी तो आप आज भी जीवित होते? सालन ने उस आदमी के घुटने में फंसे बर्फ के टुकड़े के ऊपर से लात मारी। मास्टर सालन, मैं आपसे भीख मांग रहा हूँ, कृपया मेरी जान बख्श दें। मैं सिर्फ आदेश का पालन कर रहा हूँ। कोल्ड प्रिंस के साथ मेरी जो योजना थी वह आपको स्थापित करने के लिए कभी नहीं थी। बोलते हुए वह आदमी दर्द से कांप रहा था। दफा हो जाओ, कोल्ड प्रिंस से कहो कि वह मुझे वह चीज दे दें जो उन्होंने सेक्रेड हॉल ऑफ लिबर्टी से ली थी, और मैं तुम्हारे जीवन को बख्शने पर विचार करूंगा। सालन ने आदमी के घुटने पर एक शक्तिशाली लात मारी। आदमी का घुटना तुरंत टूट गया। अविश्वसनीय दर्द के बावजूद उसने झोंपड़ी में एक सेकंड और रुकने की हिम्मत नहीं की। वह झोंपड़ी से बाहर निकल आया, इस डर से कि महिला अचानक अपना मन बदल लेगी। दूरी में धीरे धीरे रेंगते हुए उस आदमी ने जमी हुई झील पर खून का एक लंबा निशान छोड़ दिया। सालन झोपड़ी के अंदर बैठकर उसे जाते हुए देख रहा था। वह खाली लगने के बावजूद बोली, तुम क्या सोचते हो? ऐसा लगता है जैसे कोल्ड प्रिंस पार्थेनन मंदिर को नियंत्रित करने की कोशिश कर रहे थे। एक कोने में छाया से कहीं से एक आवाज आई। आदमी व्यक्ति के अस्तित्व से पूरी तरह अनजान था। यहां तक कि अगर वह करीब से देखेगा तो उसे केवल एक धुंधला सिलहुट दिखाई देगा। आप इसे बहुत सही तौर पर मान रहे हैं। कोल्ड प्रिंस में कभी भी मेरे व्यवसाय में दखल देने की हिम्मत नहीं होगी, सालन ने कहा। आप कह रहे हैं कि कोल्ड प्रिंस के पीछे कोई है? लेकिन वह एक रेड कार्डिनल है जो संभवतः उसे चारों ओर आदेश दे सकता है। वह आदमी एक पल के लिए रुका। यह सुप्रीम पोंटिफ है। सालन नहीं बोला। उसने जमी हुई मेज की सतह को अपने नाखूनों से खुरच दिया। सर्वोच्च पोंटिफ ऐसा क्यों करेगा? शायद उसने महसूस किया कि हम दोनों उसके नियंत्रण से बाहर हैं। जिन चीजों में उसने अपना सारा प्रयास लगाया था वे धीरे धीरे उसकी धमकियों में बदल गईं, सालन ने शांति से कहा। उसने उस लड़की को संत बनाने की कोशिश करते हुए मुझे सालन का नाम दिया, लेकिन अंत में लोग मेरे सामने अपने घुटनों पर गिर रहे हैं, और ये शिनक्सिया ने भी देखा है कि वह तार खींचने की कोशिश कर रहा है। मुझे यकीन है कि सुप्रीम पोंटिफ ने कभी भी इजीशा के जीवन में वापस आने की उम्मीद नहीं की थी। मम्मत इजीशा हमेशा पीछे रहना पसंद करती है, लेकिन यह इस तरह से बेहतर है। मैं उसे अपने अंतिम व्यंजन के रूप में छोड़ दूंगा। टीएल नोट यहाँ ओरियोल मुहावरे का जिक्र कर रहा है, मैंटिस सिकाडा को डंठल देता है, इसके पीछे ओरियोल से अनजान। सर्वोच्च पोंटिफ के बारे में क्या? अगर वह आपको नीचे गिराने की कोशिश कर रहा था। मेरे पास अब दोनों कार्डिनल ब्लडस्टोन हैं।
ब्लड स्टोन्स के अनुबंध से अब मुझे कोई खतरा नहीं है। मुझे विश्वास है कि वह जल्द ही मेरे प्रति सद्भावना व्यक्त करेंगे और मुझे बताएँगे कि वह सात रेड कार्डिनल्स में मुझसे सबसे अधिक संतुष्ट हैं। यह संकेत देते हुए कि वह मुझे अपना उत्तराधिकारी बनाने के बारे में सोच रहे हैं, सालन ने कहा। सुप्रीम पोंटिफ एक उत्तराधिकारी की तलाश कर रहे हैं। हम वह सोचता है कि वह एक हज़ार साल तक जीवित रह सकता है। यहाँ तक कि अगर वह एक ताबूत में लेटा हुआ है, तब भी वह अपने सुप्रीम पोंटिफ ब्लड स्टोन्स को पकड़े हुए होगा। वह कभी उत्तराधिकारी की तलाश नहीं करेगा। वह उन सभी से छुटकारा पाने की कोशिश कर रहा है जो उसके लिए खतरा है, सालन ने कहा। फिर हमें क्या करना चाहिए? वह लंबे समय तक सर्वोच्च पोंटिफ रहे, लेकिन अपनी पिछली उपलब्धियों पर जीते रहे। दुर्भाग्य से लोग काफ़ी भुलक्कड़ हैं। वे हमेशा अतीत के बारे में भूल जाते हैं, चाहे वह कितना भी विभत्स क्यों न हो, सालन ने शांति से उत्तर दिया। अगर हम सर्वोच्च पोंटिफ को हटाने की सोच रहे हैं तो हमें सावधानी से योजना बनानी चाहिए। वह जल्द ही अपने फटे हुए पैर को प्रकट करेगा। सालन बहुत धैर्यवान लग रहे थे। वैसे, संत ने हाल ही में सार्वजनिक रूप से आपके साथ अपने रिश्ते की घोषणा की। उसने तुम्हें भी नीचे गिराने की कसम खाई है, अंधेरे में आदमी ने कहा। मैं इसकी राह देख रहा हूँ। आपने मुझे अंधेरे में उसकी रक्षा करने के लिए कहा है, लेकिन मुझे विश्वास है कि कोई मुझसे बेहतर काम कर रहा है, आदमी ने कहा। अगर वह जीवित है तो मुझे वास्तव में परवाह नहीं है। मैं सिर्फ़ यह सुनिश्चित करने का अपना वादा निभा रहा हूँ कि वह 20 वर्ष की उम्र तक जीवित रह सकती है। अगली बार जब हम मिलेंगे तो शायद मैं उसे अपने हाथों से मार डालूँगा, सालन ने जवाब दिया। मैं तुम्हारे लिए ऐसा नहीं कर सकता। फिर मैं इसे स्वयं करूँगा, लेकिन फ़िलहाल यह आवश्यक नहीं होगा। फ़िलहाल वह इजीशा के लिए बाधा के रूप में अपनी भूमिका निभा सकती है। दानव तत्व वाले बच्चे के बारे में क्या ख्याल है? हमें मौका मिलते ही उसे खत्म कर देना चाहिए। वह एक आपदा है। हे, यह सोचने के लिए कि कोई ऐसा व्यक्ति है जिसे मास्टर के खिलाफ योजना बनाने में परेशानी हो रही है। टिप्पणी सुनकर सालन चौंक गए। क्या वह हमेशा सभी के जीवन को नियंत्रित नहीं करती थी? वह केवल उन्हीं को जीने देती थी जो उसके लिए उपयोगी होते थे और समय आने पर किसी का भी जीवन समाप्त कर सकती थी। आदर्श कब से अपवाद बन गए थे? शायद यह इसलिए था क्योंकि उसके पास एक बार आदर्श को मारने के हज़ारों तरीके थे, लेकिन वह आदमी अंततः उसके पक्ष में एक कांटा बन गया जिसे मारने के लिए वह संघर्ष कर रही थी, और समय बीतने के साथ भावना और भी मज़बूत हो गई थी। वह एक भयानक दर से मज़बूत हो रहा है, इतना भयानक है कि मैं यह भी नहीं बता सकता कि जब हम अगली बार फिर से मिलेंगे तो वह कितना मज़बूत होगा। हमें उससे जल्द से जल्द छुटकारा पाना चाहिए। सालन ने कहा, आप ठीक कह रहे हैं। इससे पहले कि वह सुपर दाना बने, हमें उसे बाहर निकाल देना चाहिए, वह आदमी सहमत हो गया। झांग शियाहो किनलिंग पर्वत में सेना में वापस चला गया। उस व्यक्ति को आदर्श के साथ छुट्टी पर जाना था, फिर भी उसने बहुत बड़ा योगदान दिया। उनके सेना में वापस जाने के बाद उनके वरिष्ठ द्वारा उन्हें पुरस्कृत करने की सबसे अधिक संभावना थी।
जियांग शॉक्सू भी खाली हाथ घर नहीं गया। सलाहकार शाओ ने उल्लेख किया कि उसने शाओक्सू के भाई को पहले देखा था। लड़की जल्दी में निकली थी, सबसे अधिक संभावना है कि वह अपने नए गंतव्य की ओर जा रही थी। म्यू नुजियाओ और आदर्श मैजिक सिटी में वापस चले गए। आदर्श परेशान महसूस किया, लिटिल फ्लेम बेले फिर से जीवित हो गई थी और उसने एक नई सोलग्रेड फायर भी हासिल कर ली थी। दूसरी ओर मोनुजियाओ को यात्रा के दौरान अपनी जान जोखिम में डालने के बावजूद कोई लाभ नहीं मिला। उसने अपने द्वारा एकत्र किए गए रॉक क्रिस्टल को म्यू नुजियाओ को देने का फैसला किया। वह उसे खाली हाथ नहीं छोड़ सकता था। मुनुजियाओ ने खुशी खुशी क्रिस्टल स्वीकार कर लिए। जैसे ही वे घर पहुँचे, आदर्श ने नहाए बिना ही सोफे पर पटक दिया, पूरे सोफे को उठा लिया। म्यू नुजियाओ कुछ पेय लेने के लिए फ्रिज में गई। उसने आदर्श को एक कैन भी दिया। क्या आप कुछ भूल गए? मुनुजियाओ ने पूछा। ओह, धन्यवाद, आदर्श ने ड्रिंक खाली की और विनम्रता से जवाब दिया। म्यू नुजियाओ ने अपनी आँखें घुमाई और गंभीर स्वर में कहा, तुम्हें स्कूल वापस आए हुए काफ़ी समय हो गया है है ना? विद्यालय? मैं वहाँ क्यों जाऊँगा? आदर्श उलझन में था। मुनुजियाओ बिल्कुल अवाक थी। क्या यह आदमी गंभीरता से भूल गया कि वह अभी भी पर्ल इंस्टीट्यूट का छात्र था? हमने स्नातक नहीं किया है, म्यूनुजियाओ ने ज़ोर देकर कहा। अगर आदमी खुद से इतना भरा हुआ था कि वह पूरी तरह से भूल गया था कि वह अभी भी एक छात्र था। गंभीरता से, ऐसा कैसे है कि हमने स्नातक नहीं किया है? हमने वर्ल्ड कॉलेज टूर्नामेंट जीत लिया है और मूल रूप से दुनिया के लगभग हर जादुई विश्वविद्यालय के छात्रों की बकवास को हरा दिया है, आदर्श ने कहा। विश्व कॉलेज टूर्नामेंट एक बात है, लेकिन हमने अभी तक आधिकारिक रूप से स्नातक नहीं किया है, मुनुजियाओ ने दोहराया। क्या उन्होंने यह नहीं कहा कि जैसे ही हम उन्नत स्तर पर पहुंचेंगे, हम स्वचालित रूप से स्नातक हो जाएँगे, आदर्श ने कहा। ठीक है, कोई भी आपको छोड़ने से नहीं रोकेगा, लेकिन क्या आप गंभीरता से ग्रेजुएशन उपहारों को छोड़ने जा रहे हैं, जो स्कूल हमें देने की योजना बना रहा है? हम वर्ल्ड कॉलेज टूर्नामेंट में पहले स्थान पर आए हैं, आपको देश भर के संस्थानों से कुछ सहयोगी उपहार मिल सकते हैं, मुनुजियाओ ने कहा। आप कह रहे हैं कि यह कुछ फायदेमंद हो सकता है, उपहार के बारे में सुनते ही आदर्श की आँखें चमक उठीं। चूँकि अब तुम इतने अमीर हो गए हो तो हो सकता है कि स्कूल ने हमारे लिए जो ग्रेजुएशन उपहार तैयार किया है, उसमें अब तुम्हारी दिलचस्पी न हो। मैं स्कूल को बता दूँगा कि वे इसे आपके जूनियर्स के लिए रख सकते हैं, म्यू नुजियाओ ने कहा। हे, मैं उस तरह का व्यक्ति नहीं हूँ जैसा आप सोचते हैं। हमें पहले स्नातक की परीक्षा पास करनी होगी, मुनुजियाओ ने कहा। अभी भी एक परीक्षा है। यह प्रक्रियाओं का सिर्फ़ एक हिस्सा है। मैंने सुना है कि परीक्षा बहुत कठिन नहीं है। छात्रों को उस तरह की परीक्षा चुनने की अनुमति है, जिसमें वे रुचि रखते हैं। आदर्श का मानना था कि भले ही वह अभी भी सिस्टम में एक छात्र था, फिर भी उसके लिए स्कूल वापस जाना ज़रूरी नहीं था। स्कूल द्वारा उपलब्ध कराए गए संसाधन नगण्य थे। आदर्श ने भी उन पर दावा करने की जहमत नहीं उठाई। उन्होंने अग्रिम रूप से स्नातक करने का फैसला किया ताकि वे उस इनाम का दावा कर सकें जो संस्थान उन्हें विश्व कॉलेज टूर्नामेंट जीतने के बाद दे रहे थे। तो तुम दोनों पहले से स्नातक करने की सोच रहे हो? मैं देखूँगा और देखूँगा कि स्नातक होने वाले छात्रों का प्रभारी कौन है, आदर्श और म्यू नुजियाओ को देखकर डीन जियो मुस्कुराया।
डीन जियो ने आदर्श के विकास को देखा था। उन्हें युवक की उपलब्धियों पर बहुत गर्व था। उन्हें यह जानकर थोड़ा दुख हुआ कि आदर्श ग्रेजुएट होने जा रहे हैं। डीन जियो उदास मत हो। मुनुजियाओ और मैं पास में रह रहे हैं। मैं कभी कभी आपसे मिलने आऊँगा, आदर्श ने मुस्कराते हुए कहा। वह जानता था कि उनके स्कूल छोड़ने का डीन को दुख होगा। म्यूनुजियाओ ने आदर्श की बाह पर चुटकी ली। उसने ऐसा क्यों कहा कि वे एक साथ रह रहे थे और वर्तमान में एक रिश्ते में हैं? मुझसे मिलने की जहमत मत उठाइए, मुझे खुशी है कि आप दोनों एडवांस में ग्रेजुएशन कर रहे हैं। यह सच है कि अब आप स्कूल में कुछ भी नहीं सीख सकते हैं, डीन जियो ने कहा। डीन जियो ने उन फाइलों के कागजों को पलटा, जिन्हें उसने अभी अभी अलमारियों से उठाया था। फाइलों में इंटर्नशिप करने वाले छात्रों के प्रभारी शिक्षकों और स्नातक के लिए आवेदन करने वाले छात्रों के लिए जिम्मेदार शिक्षकों के रिकॉर्ड थे। पर्ल इंस्टीट्यूट के मुख्य कैंपस में छात्रों पर ज़्यादा बंदिशें नहीं थीं। वे चाहे तो स्कूल में रह सकते थे, उन्हें बस वह काम करना था जो स्कूल ने उनके लिए व्यवस्थित किया था। छात्र स्नातक करना भी चुन सकते हैं, ऐसा करने के तीन तरीके थे। पहला तरीका उनके पाठ्यक्रम को पूरा करना था। हालाँकि अकेले छात्रों को पर्ल इंस्टीट्यूट का स्नातक बैज नहीं दिया जाएगा। इस तरह से स्नातक करने वाले अधिकांश छात्रों को अपनी साधना में और सुधार करने में परेशानी हो रही थी। पर्ल इंस्टीट्यूट स्वीकार करेगा कि उन्होंने पहले पर्ल इंस्टीट्यूट में पढ़ाई की थी, लेकिन वे उन्हें ग्रेजुएशन के लिए क्वालिफाई नहीं करेंगे। दूसरा तरीका आधिकारिक तौर पर स्नातक करना था। इन छात्रों को मेंटर के साथ मिशन पर भेजा जाएगा। मेंटर मिशन के दौरान छात्रों के प्रदर्शन पर वापस स्कूल को रिपोर्ट करेगा। शिक्षक टोल छात्रों को उनके स्नातक बैच देने से पहले यह देखने के लिए उनके प्रदर्शन का मूल्यांकन करेंगे कि क्या वे स्नातक करने के योग्य हैं या नहीं। पर्ल इंस्टीट्यूट के ग्रेजुएशन बैच काफ़ी महत्वपूर्ण थे। यह उनकी क्षमताओं और पहचान का प्रतीक था जिसे वे मैजिक एसोसिएशन, हंटर यूनियन और प्रसिद्ध कुलों को दिखा सकते थे। पर्ल इंस्टीट्यूट का स्नातक समाज में प्रवेश करने के बाद आसानी से नौकरी पा सकता है। स्नातक करने के तीसरे तरीके को उत्कृष्टता के साथ स्नातक करना कहा जाता था। जो छात्र उत्कृष्टता के साथ स्नातक करने की योजना बना रहे थे, उन्हें पहले स्कूल में पर्याप्त योगदान देना था। स्कूल तब इन छात्रों को एक प्रतिष्ठित सलाहकार के साथ कुछ शोध या मिशन पूरा करने की व्यवस्था करेगा। इसके बाद छात्रों का उनके प्रदर्शन के आधार पर मूल्यांकन किया जाएगा। इसके बाद मेंटर, डीन और एलिमेंटल डायरेक्टर तय करेंगे कि छात्र उत्कृष्टता के साथ स्नातक करने के लिए योग्य है या नहीं। उत्कृष्टता के साथ स्नातक करने वाले छात्रों को पर्ल बैज दिया जाएगा, जो दर्शाता है कि पर्ल संस्थान ने उनकी प्रतिभा को स्वीकार किया है। यह अब समाज में नौकरी पाने जितना आसान नहीं था। विभिन्न संगठन सिर्फ़ उन्हें भर्ती करने के लिए एक दूसरे के साथ प्रतिस्पर्धा करेंगे। जिन लोगों ने उत्कृष्टता के साथ स्नातक किया था, उनमें न केवल उत्कृष्ट क्षमताएँ थीं, सबसे महत्वपूर्ण बात वे युवा थे। युवा होने का मतलब था कि उनमें अनंत संभावनाएँ थीं।
यह मुख्य कारण था कि विभिन्न गुट संस्थानों के करीब सक्रिय थे, इस उम्मीद में कि वे कुछ महान प्रतिभाओं की खोज कर सकते हैं, जिनके पास उन्नत स्तर हासिल करने का मौका था। एक अतिरिक्त उन्नत दाना होने का मतलब उनकी नींद को जोड़ना था। यदि वे किसी ऐसे व्यक्ति को भर्ती करने के लिए पर्याप्त भाग्यशाली थे जो अंतः सुपर मैच बन गया तो यह जैकपॉट मारने जैसा ही था। पर्ल इंस्टीट्यूट से उत्कृष्टता के साथ स्नातक होने वाले ज्यादातर 25 वर्ष से कम आयु के उन्नत मैच थे। दूसरे शब्दों में, वे पागल प्रतिभाशाली राक्षसों का एक समूह थे। 25 वर्ष की आयु से पहले उन्नत स्तर हासिल करने वाले लोगों के पास सुपर लेवल हासिल करने का मौका था। इस तरह विभिन्न संगठन उन छात्रों को भर्ती करने के लिए हर संभव प्रयास करेंगे, जिन्होंने जादू संस्थान से उत्कृष्टता के साथ स्नातक किया था। उत्कृष्टता के साथ स्नातक करने का मानक देश भर के सभी जादुई संस्थानों के लिए समान था, क्योंकि वे मिशन की कठिनाई और छात्रों द्वारा किए गए योगदान का उपयोग देश में जादू संस्थानों की स्थिति और प्रभाव को तौलने के लिए कर रहे थे। परिणामस्वरूप मैजिक संस्थानों को भी उन छात्रों की संख्या के आधार पर रैंक किया गया, जिन्होंने उनसे उत्कृष्टता के साथ स्नातक किया था। पर्ल इंस्टीट्यूट को देश में दूसरे स्थान पर रखा गया था और उत्कृष्टता के साथ स्नातक होने वाले छात्रों की संख्या भी देश में दूसरे स्थान पर थी। उत्कृष्टता के साथ स्नातक करने के पुरस्कार संतुष्टिदायक थे। यही कारण था कि मुनुजियाओ ने आदर्श को उसके साथ स्नातक करने के लिए कहा। दूसरी ओर विश्व कॉलेज टूर्नामेंट जीतने वाले छात्रों को दिए गए पुरस्कार छात्रों के स्नातक होने के बाद ही वितरित किए जाएँगे। म्यू नुजियाओ और आदर्श दोनों को अपने वर्तमान चरण में संसाधनों की आवश्यकता थी। इस प्रकार जितनी जल्दी उन्हें पुरस्कार मिले, उतनी ही जल्दी वे अपनी खेती में सुधार करने के लिए उनका उपयोग कर सकते थे। मैंने चारों ओर देखा है और ऐसा कोई मिशन नहीं है जो आपके लिए उपयुक्त हो। वे बहुत आसान हैं, इससे मूल्यांकन में ज्यादा मदद नहीं मिलेगी। डीन जियो ने फाइलों को पलट दिया और बेबसी से अपना सिर हिला दिया। यह संभावना नहीं थी कि उन्हें एक ऐसा मिशन मिल सकता है जो फिलहाल उनके स्तर के लिए उपयुक्त हो। हम भी जल्दी में नहीं हैं। क्या हमें वापस आना चाहिए जब डीन जियो को हमारे लिए उपयुक्त गुरु मिल जाए? मुनुजियाओ ने पूछा। ठीक है। मैंने एक त्वरित जांच भी की और सलाहकार और प्रोफेसर जो उत्कृष्टता के साथ स्नातक करने की योजना बना रहे छात्रों को मार्गदर्शन करने के योग्य हैं, वे सभी व्यस्त हैं। उनमें से कोई भी निकट भविष्य में उपलब्ध नहीं होगा। दूसरा कारण यह है कि आप दोनों कितने प्रतिभाशाली हैं, मुझे लगता है कि मेंटर आप दोनों से ज्यादा मजबूत नहीं हैं, डीन जियो ने कहा। वाक्य पूरा करने के बाद डीन जियो के होंठ मुड़ गए। वह सोच रहा था कि क्या उसे इस पर गर्व होना चाहिए या दुखी होना चाहिए। छात्र गुरु से अधिक मजबूत थे। मम्म मम उन्हें उन पर गर्व होना चाहिए। शिक्षकों के रूप में खुले विचारों वाला होना महत्वपूर्ण था। क्या हमारे स्कूल में कुछ सलाहकार नहीं हैं? मुनुजियाओ ने असमंजस से पूछा। कुछ उन्नत अध्ययन करने गए थे। उनमें से कुछ हर पांच साल में जाएंगे। मेरे जैसे बूढ़े आदमी को छोड़कर दो निर्देशक भी चले गए थे। उसने आह भरी। इसे करना जरूरी है। शिक्षकों के लिए भी सुधार करना महत्वपूर्ण है, अन्यथा वे अंतः छात्रों द्वारा पीछे छोड़ दिए जा रहे हैं।
डीन जियो ने कहा। एक विचार अचानक उसके दिमाग को पार कर गया। उसने जल्दी से आदर्श की तरफ़ एक अलग मुस्कान के साथ देखा। डीन जियो, जब आप मुझे इस तरह देखते हैं तो कुछ भी अच्छा नहीं होता है, संवेदनशील आदर्श ने तुरंत कहा। चूँकि हमारे सलाहकार उन्नत अध्ययन के लिए चले गए हैं, इस समय बहुत सारे शोध और मिशन खाली हैं। मेरा मानना है कि यदि आप एक संरक्षक के अधीन होते तो उनमें से कोई भी आपके लिए मुश्किल नहीं होता, और चूँकि यह काफ़ी मुश्किल नहीं है, इसलिए मैं आपके प्रदर्शन का ठीक से मूल्यांकन नहीं कर पाऊँगा, है ना? इसके बारे में कैसे, आदर्श, मैं तुम्हें एक संरक्षक बनाऊँगा, और तुम उन छात्रों के एक समूह का नेतृत्व करोगे जो इसके बजाय स्नातक करने की योजना बना रहे हैं, डीन जियो ने खुशी से कहा। आदर्श के भाव कठोर हो गए। किसी कारण से डीन जियो बहुत उत्साहित लग रहा था, जैसे कि वह बहुत खुश था कि आखिरकार उसे स्नातक करने का एक रास्ता मिल गया जो आदर्श के लिए परेशानी भरा होगा। आखिरकार पर्ल इंस्टीट्यूट एक प्रतिष्ठित संस्थान था। यहाँ तक कि अगर आदर्श स्नातक करना चाहते थे, तब भी प्रक्रिया को कुछ हद तक अविस्मरणीय होना था। अन्यथा वह जल्द ही अपने अल्मा मेटर के बारे में भूल जाएगा। डीन जियो का इरादा आदर्श को शांति से स्नातक करने का कभी नहीं था। डीन जियो उस छात्र का इलाज करने के बजाय जिसने स्कूल में बहुत योगदान दिया है, आपने मेरे लिए स्थिति को और भी कठिन क्यों बना दिया? आदर्श ने कुटिल मुस्कान के साथ कहा। आदर्श, तुमने मुझे पूरी तरह गलत समझा। क्या आप नहीं जानते कि मैं किस तरह का व्यक्ति हूँ? मैं यह केवल इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि आप कितने विश्वसनीय हैं। स्कूल के पास बहुत काम है जिसे करने की ज़रूरत है। ओह, मेरा मतलब है कि लक्ष्य जिसे आपको पूरा करना है। संस्था के एक सदस्य के रूप में आपको एक हाथ उधार देने के लिए बाध्य होना चाहिए। एक बार जब आप इसे पूरा कर लेंगे तो मैं व्यक्तिगत रूप से आपको पर्ल बैच सौंप दूँगा, डीन जियो ने घोषणा की। डीन जियो, तुम मुझे इस तरह कैसे स्थापित कर सकते हो? यह एक छात्र के लिए लक्ष्य नहीं है, यह एक शिक्षक का साल के अंत में मूल्यांकन है, आदर्श विरोध किया। विवरणों पर ध्यान न दें, बेझिझक उस क्षेत्र का चयन करें जिसमें आपकी रुचि हो। देखें, आप एक संरक्षक के रूप में अपनी इच्छानुसार निर्णय लेने में सक्षम हैं, लेकिन यदि आप केवल एक छात्र हैं तो संरक्षक चुनेंगे। इसके बजाय आपकी ओर से यह उल्लेख नहीं करने के लिए कि आपको यह देखना होगा कि क्या आपके संरक्षक के पास समय है या आपका मार्गदर्शन करने के लिए तैयार है। डीन जियो ने कहा। आदर्श ने कहा, मैं इंतजार करने के लिए तैयार हूँ। यह हास्यास्पद है, मैं एक छात्र के रूप में स्नातक करने आया था। म्यूनुजियाओ खिलखिलाकर बोली, teacher Adarsh, all the best. Pearl Institute में झील के किनारे एक इमारत के गलियारे में सूरज की रोशनी कक्षा की फ्रेंच खिड़कियों से होकर गुजर रही थी, डेस्क और कुर्सियों, बिजली के उपकरणों और छत की रोशनी पर चमक रही थी। आदर्श के चेहरे पर केवल एक चीज जो प्रकाश में नहीं आई, वह स्पीकर के स्टैंड के पास डेस्क के पीछे बैठे आदर्श के चेहरे पर गंभीर रूप था। आदर्श और मुनुजियाओ कक्षा में अकेले लोग थे। स्नातक एक और आधे घंटे में दिखाई देंगे। मुनुजियाओ आदर्श को दिलासा देने की कोशिश कर रही थी, हालाँकि वो अंदर ही अंदर पागलों की तरह हंसने से खुद को रोक नहीं सकी। अगर यह सुंदर पुरस्कारों के लिए नहीं होता तो मैं इसे स्वीकार नहीं करता, आदर्श शपथ ली। मुझे यकीन है कि डीन जियो आपको यह अनुभव करने का मौका दे रहे हैं कि एक संरक्षक होने पर कैसा महसूस होता है। शायद वह आपको पर्ल इंस्टीट्यूट का एक सम्मानित गुरु बनाने जा रहे हैं।
यह तुम्हारे लिए अच्छा है, मुनुजियाओ ने उसे प्रोत्साहित किया। आदर्श ने शुरू में सोचा कि डीन जियो मज़ाक कर रहे थे। आखिरकार वह अभी भी स्कूल का एक छात्र था, जबकि एक संरक्षक को स्नातकों के एक समूह का मार्गदर्शन करने की अनुमति देने से पहले योग्य होना होगा। दुर्भाग्य से आदर्श ने कम करके आंका था कि डीन जियो कितना चालाक था। चूँकि डीन जियो संस्था के डीन थे, इसका मतलब था कि उनकी मंजूरी एक संरक्षक की तुलना में अधिक थी, और यदि नौकरी केवल एक संस्थान के डीन के लिए उपलब्ध थी तो डीन किसी को भी अपने सहायक संरक्षक के रूप में नियुक्त कर सकता था जैसा वह चाहता था। आमतौर पर इस स्तर पर एक नौकरी को पूरा करने के लिए दो से पाँच सलाहकारों की आवश्यकता होती है, जिनमें से प्रत्येक के तहत तीन से सात स्नातक होते हैं। डीन जियो के पास वर्तमान में एक कार्य प्रगति पर था, लेकिन उनके अधीन सलाहकारों ने अभी तक कोई प्रगति नहीं की थी। उसके पास इसे एक तरफ़ रखने के अलावा कोई चारा नहीं था। अपने आश्चर्य करने के लिए आदर्श अचानक आए और कहा कि वह स्नातक करना चाहता था। डीन जियो का मानना था कि किसी अन्य स्नातक की तरह उसे नौकरी देना उसकी प्रतिभा की बर्बादी होगी। इसके बजाय उसने आदर्श को मेंटर बनाने का फैसला किया और उससे कहा कि वह नौकरी के उस हिस्से की देखभाल करने के लिए कुछ छात्रों का नेतृत्व करे जो अब तक परेशानी भरा था। डीन जियो के लिए अपने दम पर सब कुछ संभालना असंभव था। अगर आदर्श उसके लिए काम करने में कामयाब रहा तो वह आदर्श को उत्कृष्टता के साथ स्नातक होने देने के लिए तैयार था जैसा वह चाहता था। यह एक पत्थर से दो शिकार कर रहा था। हमने कभी नहीं सोचा था कि हम वास्तव में चुने जाएँगे। यह एक ऐसा काम है जिसके प्रभारी डीन जियो हैं। जब चार मेंटर इसके लिए स्नातकों की भर्ती कर रहे थे, तब हम सफल नहीं हो पाए थे, क्योंकि जो लोग हमसे उच्च रैंक पर थे, उन्होंने सभी स्थानों पर दावा किया था। हमारे आश्चर्य के लिए डीन जियो ने काम करने के लिए एक और संरक्षक नियुक्त किया। भगवान का शुक्र है, एक प्रतिष्ठित और पुराने जमाने के युवक ने कहा। कुछ अन्य युवा और अच्छे दिखने वाले छात्र दिखाई दिए। उन्होंने एक दूसरे से नज़रें मिलाईं। नुकीले बालों वाले एक युवक ने कहा, क्या तुम सब यहाँ ग्रेजुएशन मिशन के लिए भी हो? हाँ, मुझे लगता है कि मेंटर ऊपर हमारा इंतज़ार कर रहा है। मुझे आशा है कि यह एक सख्त बूढ़ी औरत नहीं है। नहीं तो भुगतना हमें पड़ेगा। मैंने शोलाइन एलायंस के साथ पहले ही एक अनुबंध पर हस्ताक्षर कर दिया है। मैं बस अपना पर्ल बैच पाने का इंतज़ार कर रहा हूँ, युवक ने जवाब दिया, जो ऐसा लग रहा था जैसे वह किसी संग्रहालय से बाहर चला गया हो। हम क्या यह मायने रखता है कि अगर हम काफ़ी अच्छे हैं तो मेंटर कौन है, नुकीले बालों वाले युवक ने अहंकारपूर्वक कहा। है यह सच हो सकता है, लेकिन प्रत्येक सलाहकार नौकरी के एक हिस्से के लिए जिम्मेदार है। अगर हमें सौंपा गया हिस्सा इतना कठिन है कि हम उसे पूरा नहीं कर सकते हैं, तब भी हमें अपना पर्ल बैज नहीं मिलेगा, चाहे हमारा प्रदर्शन कितना भी अच्छा क्यों न हो। ठीक है, पुराने जमाने के साथी ने कहा। चलो चलते हैं, मेंटर हमारा इंतज़ार कर रहा होगा। एक प्यारी सी दिखने वाली लड़की ने उन्हें साथ ले लिया। उनमें से छह थे। छह स्नातक भूतल पर मिले। उन्होंने हिम्मत जुटाई और कक्षा की ओर चल पड़े। कक्षा में प्रवेश करने के बाद पुराने जमाने के युवक ने आदर्श को स्पीकर के स्टैंड पर बैठे देखा। वह तुरंत भौचक्का रह गया, अरे, तुम क्या कर रहे हो? आपको मेंटर की सीट पर नहीं बैठना चाहिए, भले ही वह अभी यहाँ न हो। अगर मेंटर का हमारे बारे में पहला प्रभाव खराब होता है तो हमें अपना बैज नहीं मिलने वाला है।
आदर्श दंग रह गया। वह समय पर प्रतिक्रिया नहीं दे सका। नुकीले बालों वाला हैंडसम आदमी आगे बढ़ा और आदर्श को सीट से खींच लिया। उन्होंने कहा, मैं उनसे अलग हूँ। मेरा लक्ष्य उत्कृष्टता के साथ स्नातक करना है, इसलिए बेहतर होगा कि आप ऐसा कुछ न करें जिससे मेंटर पागल हो जाएँ या मैं आपको इसके लिए भुगतान करने जा रहा हूँ। प्यारी सी दिखने वाली लड़की झट से विवाद को निपटाने के लिए ऊपर आ गई। अरे, शांत हो जाओ, हम एक टीम हैं। चलो अब मूड खराब मत करो। आदर्श ने छात्र की तरफ़ देखा और बोला, अगर तुमने जल्दी जाने नहीं दिया तो मुझे डर है कि तुम कभी भी उत्कृष्टता के साथ स्नातक नहीं हो पाओगे। उससे तुम्हारा क्या मतलब है? क्या आप मुझे धमका रहे हैं? मैंने आप जैसों को अक्सर देखा है, स्नातक करने के लिए टीम में मुफ्तखोर बनने की कोशिश कर रहे हैं। अगर किसी बेवकूफ़ ने ऐसी गलती नहीं की होती जिसने पिछली बार पूरे ऑपरेशन को बर्बाद कर दिया होता तो मैं आपके साथ मिलकर कचरे का ढेर नहीं लगाऊँगा। मैं तुम्हें चेतावनी दे रहा हूँ, तुम मेरे साथ खिलवाड़ नहीं करना चाहते। वह आदमी गुस्से से बोला। आदर्श ने पहली बार इस तरह के गुस्सैल और घमंडी छात्र को देखा था। अंतरिक्ष तत्व की ऊर्जा एक विचार के साथ उसके शरीर से फूट पड़ी और सुंदर छात्र को लगी। आदमी कक्षा के अंत तक सभी तरह से खटखटाया गया था। उसकी पीठ दीवार में ज़ोर से पटक दी। वह आदमी अपना आपा खोने वाला था और जादू से वापस लड़ने वाला था जब उसने आदर्श को स्पीकर के स्टैंड पर वापस जाते देखा और चकित छात्रों से कहा, मैं तुम्हारा गुरु हूँ। जब आदर्श ने अपने जादू का इस्तेमाल किया तो छात्र अवाक रह गए, लेकिन उसकी बातें सुनकर वे पूरी तरह से पागल हो गए। क्या? उनकी उम्र के आसपास का यह लड़का उनका नया गुरु था। ऐसा लगा जैसे आसमान अचानक ढह गया हो, विशेष रूप से पुराने जमाने के छात्र और सुंदर युवक जो अभी भी खाली चेहरे के साथ दीवार के खिलाफ झुके हुए थे। वह वास्तव में आपका नया गुरु है और मैं उसका सहायक हूँ। आप सभी से मिलकर अच्छा लगा। म्यूनुजियाओ शो का आनंद लेते हुए थक गई थी। उसने एक विस्तृत मुस्कान के साथ छात्रों से कहा। सभी के चेहरों पर अविश्वास देखकर आदर्श खुश हो गए। एक संरक्षक होना उतना बुरा नहीं था जितना उसने पहले सोचा था। वह इन अहंकारी छात्रों को सिखा सकता था कि वह जैसा चाहे वैसा व्यवहार करे। मम्मा लड़कियाँ भी काफ़ी अच्छी दिख रही थीं। उसने सुना कि कुछ अभद्र आका छात्राओं को यौन संबंधों के लिए मजबूर करेंगे। क्या वह भी ऐसा कर पाएगा? पुरुष, संरक्षक, मुझे क्षमा करें, मैं, मुझे नहीं पता था कि तुम हो। सुंदर युवक ने अपना रवैया पूरी तरह से खो दिया। वह एक जंगली जानवर से एक हकलाने वाले छोटे लड़के में बदल गया था। उसने सिर उठाने की भी हिम्मत नहीं की। इसे भूल जाओ, मैं इसके बारे में और नहीं सोचूँगा। डीन जियो ने मुझे एक संरक्षक को बदलने और काम पर लेने के लिए कहा है। मैं भी यहाँ आपको स्नातक करने में मदद करने के लिए हूँ। जो लोग मेरी उम्मीदों पर खरे उतरेंगे, उन्हें ग्रेजुएशन बैज मिलेगा, लेकिन जो खराब प्रदर्शन करते हैं, मुझे डर है कि आपको पर्ल इंस्टीट्यूट में थोड़ी देर और रुकना पड़ेगा, आदर्श ने खांसते हुए और सख्ती से कहा। निश्चित रूप से, हम निश्चित रूप से अपना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करेंगे। सर, आप इतने जवान दिखते हैं, आप अपनी त्वचा का रखरखाव कैसे कर रहे हैं? सर, आप बहुत सुंदर हैं।
आदर्श तुरंत मुस्कुराया। ये छात्र उसके अच्छे लुक्स पर तभी ध्यान क्यों दे रहे थे जब वह एक मेंटर था, न कि जब वह एक छात्र था। अब मैं आपको काम के बारे में जानकारी दूंगा। दीन जियो एक जलदाना है और उसने टोंगजियांग में नदी, नालों और नहरों को कवर करते हुए एक वाटर सर्कुलेटिंग मैजिक फॉर्मेशन का निर्माण किया है। इसका उपयोग न केवल फसलों की सिंचाई के लिए किया जाता है, बल्कि यह दानव प्राणियों को भी दूर रख सकता है। जरूरत पड़ने पर इसे इंसानों की सुरक्षा के तौर पर भी इस्तेमाल किया जा सकता है। परियोजना शुरुआत में काफी सुचारू रूप से शुरू हो रही थी। अन्य आकाओं ने पहले ही जादू के गठन के कुछ हिस्सों को निर्धारित कर दिया था, लेकिन हाल ही में टोंगजियांग में पानी के स्रोत में रुकावट आ रही है। पानी बहना बंद हो गया, आदर्श ने समूह को नौकरी की पृष्ठभूमि के बारे में बताया। पुराने जमाने के छात्र ने कहा, पानी का स्रोत आमतौर पर सुरक्षित क्षेत्र के बाहर स्थित होता है। बिल्कुल, हमारा काम पानी के स्रोत तक जाना है और जांच करना है कि पानी क्यों बहना बंद हो गया है। जाहिर है, हमारे गंतव्य के करीब राक्षसों के कुछ झुंड हैं। हम कल निकलेंगे। कृपया तब तक यात्रा के लिए आवश्यक उपकरण तैयार कर लें, आदर्श ने छात्रों से कहा। यह एक आसान काम की तरह नहीं लगता है, चेस्टनट हेयर स्टाइल वाले एक छात्र ने एक तीखी मुस्कान के साथ टिप्पणी की। ऐसा लगता है, लेकिन हमारे पास अभी भी मार्गदर्शन करने के लिए सलाहकार है। हमें बस साथ चलने की जरूरत है, एक दुबली पतली महिला छात्रा ने मुस्कुराते हुए कहा। हम अभी निश्चित रूप से नहीं कह सकते। हमारा मेंटर इतना युवा है, इसलिए मैं शर्त लगाता हूं कि वह मजबूत भी नहीं है। अगर हमारे गंतव्य पर कोई शक्तिशाली दानव प्राणी है तो न केवल हम अपना स्नातक बैच पाने में असफल होंगे, बल्कि हम मर भी सकते हैं, किसी ने फुसफुसाया। स्नातकों को जानकारी देने के बाद आदर्श और मुनुजियाओ घर चले गए। दीन जियो जिस काम के प्रभारी थे, उसके बारे में आदर्श ने बारीकी से जानकारी ली। वह मदद नहीं कर सकता था, लेकिन स्वीकार करता था कि डीन जियो का प्रस्ताव कितना साहसिक और स्मार्ट था। उस व्यक्ति ने प्राकृतिक रूप से बहने वाले जलस्रोत को ऊर्जा के स्रोत के रूप में उपयोग करने का सुझाव दिया था। जल परिसंचरण जादू संरचना के निर्माण के लिए जियांगन में फैले जलमार्गों के साथ मिलकर। यह क्षेत्र के लिए एक महत्वपूर्ण अंतर पैदा करेगा, क्योंकि यह दानव प्राणियों को दूर रखेगा, फसलों की रक्षा करेगा और आवश्यकता पड़ने पर शरण के रूप में काम करेगा। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि चूंकि वे जादुई संरचना को चलाने के लिए प्राकृतिक बहते पानी का उपयोग कर रहे थे, इसलिए ऊर्जा की कोई खपत नहीं होगी। बाधाओं को स्थापित करना मुश्किल होने का कारण यह था कि उनके संचालन को बनाए रखने के लिए भारी मात्रा में जादुई अयस्कों और रॉक पिस्टल की आवश्यकता थी। हालांकि डीन जियो के प्रस्ताव ने बाधा को बनाए रखने के सबसे बड़े खर्च से छुटकारा पा लिया। यदि प्रस्ताव काम करता है तो यह निश्चित रूप से लोकप्रिय होगा और क्षेत्र की सुरक्षा में काफी सुधार करेगा। वैसे अगर पानी हर जीवन रूप के लिए महत्वपूर्ण है तो इसका मतलब है कि राक्षस जीव पानी के प्रवाह को रोकने के लिए कुछ भी नहीं करेंगे। कहीं से पानी बहना क्यों बंद हो जाएगा? मुनुजियाओ ने असमंजस में कहा। हर कोई जानता था कि राक्षस जीव पानी के प्रवाह को नष्ट करने से परेशान नहीं होंगे, क्योंकि वे भी पानी के बिना मर जाएंगे। बहते हुए जलमार्ग का गलत हो जाना अत्यंत दुर्लभ था। यह एक ऐसा नियम था जिसका पालन प्रत्येक जीवित प्राणी स्वाभाविक रूप से करेगा। आप मुझे सुन रहे हैं? आदर्श की ओर से कोई प्रतिक्रिया नहीं सुनने पर मुनुजियाओ ने क्रोधित स्वर में कहा। आदर्श ने अपनी निगाहें उठाईं और उससे पूछा, ठीक है।
मैं पहली बार शिक्षक बन रहा हूँ। मुझे लगता है कि मैं इसे बहुत अच्छी तरह से संभाल रहा था। लेकिन मुझे कल क्या करना चाहिए ताकि वे सोचें कि मैं एक अनुभवी शिक्षक हूँ? सुबह सुबह समूह ने तोंगजियांग के लिए एक ट्रेन ली। आदर्श उत्साहित थे, क्योंकि यह उनका पहली बार मेंटर बनना था, खासकर इस बात से कि कैसे छात्र उनके प्रति बेहद सम्मानपूर्ण व्यवहार कर रहे थे। भले ही जब वह एक छात्र था तब उसने अपने शिक्षकों के साथ कभी भी सम्मानपूर्वक व्यवहार नहीं किया था, लेकिन यह बहुत अच्छा लगा जब ये युवा छात्र उसके प्रति बेहद विनम्र थे। हाँ, यह दर्द वाली जगह है, इसे और जोर से रगड़ो। आदर्श आरामदायक सीट पर झुक गया और सुंदर दिखने वाली लड़की को निर्देश दिया। क्या यह जगह है? महोदय, आपने स्वयं को अधिक काम किया होगा। तुम्हें और अधिक सावधान रहना चाहिए और अधिक आराम करना चाहिए, लड़की ने गंभीरता से कहा। यह ठीक है, यह ठीक है, मैं अभी भी युवा और मजबूत हूँ। तुम झो लिक्सिन है ना? मुझे बर्फ के साथ एक गिलास संतरे का जूस लाकर दो। आदर्श ने पीछे की ओर देखा और पुराने जमाने के छात्र से कहा। बिल्कुल अभी। झो लिक्सिन तुरंत डाइनिंग कोच की ओर दौड़े। हैंडसम नौजवान बाई होंगफेई नाराज दिख रही थी। क्या उनका गुरु उन्हें बहुत अधिक आदेश नहीं दे रहा था? इसके अलावा उनके गुरु अभी बहुत छोटे थे। भले ही उनके तीसवें दशक में कुछ पुरुष अभी भी ऐसे दिखते थे जैसे वे केवल 20 वर्ष की उम्र के आसपास थे, यदि वे अपनी त्वचा की अच्छी देखभाल करते थे। डीन जियो के तहत अन्य संरक्षक पहले से ही अपने चालीसवें और अर्धशतक में थे। उनके अधीन छात्रों के पास सामान्य रूप से उत्कृष्टता के साथ स्नातक होने का बेहतर मौका था। वह मदद नहीं कर सकता था, लेकिन आश्चर्य करता था कि क्या वास्तव में उनके युवा संरक्षक को उन्हें उत्कृष्टता के साथ स्नातक करने का अधिकार था। बाई होंगफेई, मैं बता सकता हूं कि आप एक अभिमानी युवक हैं जिसके पास भव्य लक्ष्य हैं, लेकिन क्षमताएं छोटी हैं। जो आपकी समझ से बाहर है उस तक पहुंचने के बजाय आपको अपने पैर जमीन पर रखने चाहिए। एक ही सीमा में आकाश तक पहुंचने जैसी कोई चीज नहीं है। आदर्श ने बाई होंगफेई को सलाह देना शुरू किया, क्योंकि उसके पास करने के लिए कुछ भी बेहतर नहीं था। हाँ सर, मैं समझता हूँ, बाई होंगफेई ने अपने दिल में अप्रियता के बावजूद सम्मानपूर्वक उत्तर दिया। म्यू नूजियाओ को यह देखकर आश्चर्य हुआ कि आदर्श कितना बेशर्म था जब वह एक अनुभवी संरक्षक होने का नाटक कर रहा था। क्या वह डीन जियो के साथ बहस नहीं कर रहा था कि कुछ समय पहले उसका संरक्षक बनने का कोई इरादा नहीं था? अब उसे देखो, वह इसमें पूरी तरह लिप्त था। समूह टोंगजियांग में पहुंचे जब आदर्श नक्शा खोला। उन्होंने पाया कि टोंगजियांग में कई नहरों को परियोजना के हिस्से के रूप में संशोधित किया गया था। हालांकि यह यहां से अलग नहीं लग रहा था। जब वे 500 मीटर से नीचे देख रहे थे तो वे केवल यह देख सकते थे कि संशोधन कितने शानदार थे। चलो चलते हैं, हम सुरक्षित क्षेत्र छोड़ देंगे और यह देखने के लिए जलमार्ग का अनुसरण करेंगे कि यह कहाँ बहना बंद हो गया है, आदर्श ने छात्रों से कहा। सुरक्षित क्षेत्र से बाहर निकलने के बाद छात्र बेहद सतर्क थे। आदर्श के विपरीत, जो हाई स्कूल के बाद से राक्षस प्राणियों से निपट रहे थे, इन छात्रों को वास्तव में जीवन और मृत्यु का ज्यादा अनुभव नहीं था।
सेफ़ जोन से बाहर निकलते ही उन्हें घबराहट होने लगी। यहाँ का जलमार्ग हमें बीवान पर्वत तक ले जाना चाहिए, जिसका अर्थ है कि इसके पानी का स्रोत किंगी झील होना चाहिए। महोदय, मैं कुछ जाँच पड़ताल करने के लिए बियायुआन पर्वत जाऊँगा। मैं वहाँ पहले भी जा चुका हूँ, इसलिए मैं इस क्षेत्र से काफ़ी परिचित हूँ, बाई होंगफेई ने स्वेच्छा से बहादुरी से काम लिया। तुम्हें यकीन है कि तुम ठीक हो जाओगे, आदर्श ने पूछा। हम यहाँ ट्रेनिंग के लिए आए हैं। अगर हमारा मेंटर ही सारा काम कर रहा है तो हम कैसे बेहतर हो सकते हैं? इसके अलावा, हमें टीम में रखा जाता है क्योंकि हमसे मेंटर की मदद की उम्मीद की जाती है। हमारा लक्ष्य यह पता लगाना है कि पानी जल्द से जल्द क्यों बहना बंद हो गया है, बाई होंगफेई ने सख्ती से कहा। बाई होंगफेई के शब्दों को सुनकर अन्य छात्र जल्दी से तिरस्कार करने लगे। वह आदमी पहले घमंड से काम ले रहा था, लेकिन अब वह बेशर्मी से सलाहकार की चापलूसी कर रहा था। सर, मैं तब जुजिया नदी की जाँच करूँगा। मैं निश्चित रूप से इसका कारण खोज लूँगा कि यह क्यों बहना बंद हो गया है। एक और अभिमानी छात्र भड़क गया। सर, मैं मिंग नदी का प्रभार लूँगा। आदर्श ने खुशी से सिर हिलाया जब उन्होंने देखा कि छात्रों ने काम को विभाजित करने के लिए स्वेच्छा से काम किया। उसके लिए काम करने वाले कमियों को देखकर बहुत अच्छा लगा। उसे लगा कि उसे अपने हाथ गंदे करने की भी ज़रूरत नहीं है। सावधान रहो और अगर कुछ गलत होता है तो मुझे तुरंत एक संकेत दो, मैं जितनी जल्दी हो सके वहाँ रहूँगा, आदर्श ने कहा। एक संरक्षक के रूप में वह छात्रों की सुरक्षा के लिए जिम्मेदार थे। वह लापरवाह होने का जोखिम नहीं उठा सकता था। मुनुजियाओ, तुम्हें बाई होंगफेई के पीछे जाना चाहिए। बियुआन पर्वत पर दानव प्राणियों का घनत्व काफ़ी अधिक है। मुझे उसकी चिंता है, आदर्श ने मुनुजियाओ से कहा। बिल्कुल, बयुआन पर्वत बहुत बड़ा है। मैं भी नहीं चाहूँगी कि वह अकेले जाए, म्यू नुजियाओ ने सिर हिलाया। सुझाव से सहमत होने के बाद उसे अचानक एहसास हुआ कि कुछ सही नहीं लग रहा है। उसने आदर्श की कमर पर चुटकी ली और बोली, क्या तुम मुझे भी एक छात्र की तरह आदेश दे रहे हो? बिल्कुल नहीं है, तुम नेता हो, तुम नेता हो, आदर्श अजीब तरह से मुस्कुराया। यह हुई ना बात। मैं जा रहा हूँ, मुनुजियाओ जल्दी से बाई होंगफेई का पीछा करने लगी। हालाँकि मुनुजियाओ दूर से ही बाई होंगफेई का पीछा कर रही थी। आखिरकार छात्रों का मूल्यांकन उनके प्रदर्शन के आधार पर किया जाएगा, यह देखने के लिए कि क्या वे स्नातक के लिए योग्य हैं। संरक्षक और सहायक को केवल छात्रों की सुरक्षा की गारंटी देनी थी। छात्रों को खुद ही काम पूरा करना था। सर, फिर हमें क्या करना चाहिए? प्यारी सी दिखने वाली लड़की आदर्श के पास खड़ी हो गई और भोलेपन से पूछा। आदर्श उसके चारों ओर देखा। यह एक सटीक अपराध दृश्य था जिसमें जंगल में एक विशिष्ट स्थान शामिल था जहाँ पीड़ित को कोई मदद मिलने का कोई मौका नहीं था। वह महिला छात्र काओ किनकिन की ओर मुड़ा और कहा, चलो चीनी झील में स्नान करते हैं, मैं गर्मी में मर रहा हूँ। काओ किनकिन तुरंत शर्मा गए। अन्य लोगों ने उन सभी जगहों पर दावा किया था जिनकी जाँच की ज़रूरत थी। उसके पास मेंटर के साथ रहने के अलावा कोई चारा नहीं था। उसके आश्चर्य करने के लिए संरक्षक ने कुछ ऐसा कहा था जो उसके अनुकरणीय चरित्र के खिलाफ था। ओह, मेरा मतलब है कि मैं तैरने जा रहा हूँ। आपको बस दूसरों के लिए ज़मीन पर इंतज़ार करने की ज़रूरत है। आदर्श ने तुरंत खुद को सही किया जब उसने लड़की को अजीब नज़र से देखा। आदर्श को एहसास हुआ कि झील को क्यूनी झील क्यों कहा जाता है जब उसने सतह को देखा जो नीले रेशम की तरह चिकनी थी।
यह एक आश्चर्यजनक दृश्य था, लेकिन दुर्भाग्य से झील सुरक्षित क्षेत्र के बाहर स्थित थी। नहीं तो बहुत से लोग देर रात को गाड़ी चलाकर इस स्थान पर पहुँच जाते। गाड़ियाँ कांपती होंगी क्योंकि वे झील के नज़ारे का आनंद ले रहे होते थे। कुछ ऐसा जो आजकल शहरों में रहने वाले लोगों को भाता था। टी एल नोट क्यूइनी झील का शाब्दिक अर्थ है चीनी भाषा में नीले कपड़ों की झील। धिक्कार है, जब मैं मेंटर हूँ तो मेरे मन में ये घटिया विचार क्यों आते रहते हैं? आदर्श बड़बड़ाया। क्या वह छात्रों के लिए अपनी धार्मिकता की भावना के साथ सदाचार का प्रतिमान नहीं होना चाहिए? सर, आपने क्या कहा? काओ किनकिन ने असमंजस में पूछा। कुछ नहीं, कुछ भी नहीं। वैसे अगर हम किसी तरह इस चीनी झील से टोंगजियांग तक एक जलमार्ग बना सकते हैं तो क्या हम इसे जादुई संरचना वाले ऊर्जा जनरेटर में भी नहीं बदल पाएँगे? यहाँ पानी गहरा है और ऊंचाई अधिक है। दुर्भाग्य से यह टोंगजियांग की दिशा में नहीं बहती है, आदर्श ने खूबसूरत झील को देखते हुए कहा। सर, क्या आपको कुछ अजीब नहीं लगा? काओ किनकिन अचानक आदर्श के पीछे खड़ा हो गया जैसे उसने अभी अभी कुछ भयानक देखा हो। कुछ अजीब है? मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा है। इस स्थान पर पहाड़ और झील है और आसपास राक्षस प्राणियों का कोई चिन्ह भी नहीं है। यह आपकी आत्मा को शुद्ध करने के लिए एकदम सही जगह है। काओ किनकिन, अब जब आप इसका उल्लेख करते हैं तो यह थोड़ा अजीब लगता है, लेकिन मैं बिल्कुल नहीं बता सकता कि क्यों आदर्श किनी झील से लगभग 500 मीटर दूर खड़ा था। पूरी तरह से शांत झील को देखते ही उसे कुछ अजीब लगा। प्रतिबिंब महोदय, प्रतिबिंब। काओ किनकिन ने नरम स्वर में कहा। आदर्श चौंका। उसने जल्दी से अपनी टकटकी उठाई और एक नजर के बाद डर से कांप गया। पानी इतना स्थिर था कि उसे उस पर जरा सी भी लहर दिखाई नहीं दे रही थी, फिर भी उसे उस पर कोई प्रतिबिंब भी दिखाई नहीं दे रहा था। नीली झील की सतह अत्यंत चिकनी थी, फिर भी उसे उस पर सफेद बादलों का प्रतिबिंब नहीं दिखाई दे रहा था और न ही वह पास के पहाड़ों और पेड़ों को प्रतिबिंबित कर रहा था। आदर्श आखिरकार समझ गए कि काओ किनकिन क्यों घबरा गया था। कोई प्रतिबिंब कैसे नहीं हो सकता है? क्या यह पानी नहीं है? आदर्श और करीब नहीं आया। झील का व्यास तीन किलोमीटर से अधिक था। वह पहाड़ों और पेड़ों से घिरा एक विशाल स्थान घेर रहा था, फिर भी उस पर एक भी प्रतिबिंब नहीं था। यह अविश्वसनीय रूप से अजीब लगा। सर, क्या क्या हम जा सकते हैं? काओ किनकिन घबरा रहा था। सरोवर इतना विशाल था। पानी नहीं तो सरोवर किससे भरा था? मम्मा, चलो दूसरों को वापस बुलाते हैं। यहाँ कुछ ठीक नहीं लग रहा है, आदर्श ने कहा। आदर्श और करीब नहीं गया। आकाश जानता था कि झील को भरने वाली नीली वस्तु क्या थी। यदि वह अपने दम पर होता तो वह करीब से देख लेता, लेकिन जब छात्र जगह जगह बिखरे हुए थे तो वह कुछ भी लापरवाह नहीं कर सकता था। आदर्श ने जल्द ही दूसरों को अपने पास वापस बुला लिया। मुनुजियाओ और बाई होंगफेई टीम के साथ फिर से जुड़ने वाले अंतिम खिलाड़ी थे। वे स्पष्ट रूप से रास्ते में किसी परेशानी में फंस गए थे। कुछ अजीब, आदर्श ने पूछा। नहीं, पानी सामान्य है। यह तोंगजियांग की दिशा में भी बह रही है। ऐसा नहीं लगता कि कहीं कोई रुकावट है।
हाँ, सब कुछ बिल्कुल सामान्य है। आदर्श ने मोनुजियाओ को देखा। वह थोड़ी हिचकिचाहट के बाद बोली, कुछ खून तोड़ने वाले मच्छरों के अलावा सब कुछ सामान्य था। क्या आपने करीब से देखा? आदर्श ने पूछा। बाई होमफेई ने कहा, नहीं, हमने माना कि स्रोत से पानी पीने वाले राक्षस जीव थे, इसलिए हमने बहुत करीब जाने की हिम्मत नहीं की। फिर क्या तुमने सतह पर प्रतिबिंब देखा? आदर्श ने पूछा। प्रतिबिंब? आदर्श के अचानक सवाल से छात्र चौंक गए। वे इसे स्पष्ट रूप से याद करने के लिए संघर्ष कर रहे थे। आखिरकार शांत झीलों और तालाबों के अलावा जब पानी बह रहा होता था तो कोई प्रतिबिंब देखना मुश्किल होता था। मुझे विश्वास नहीं है, म्यू नूजियाओ कुछ समझ में आने पर हैरान रह गई। शायद पानी बह रहा था। नहीं, मुझे लगता था कि कुछ सही नहीं लग रहा है, तो यह प्रतिबिंबों की कमी थी। जिस तालाब की मैंने जांच की, उसकी सतह पर एक भी प्रतिबिंब नहीं था। यह बस नीला था, मुनुजियाओ ने आत्मविश्वास से कहा। आदर्श का दिल डूब गया। यह पता चला कि समस्या केवल चीनी झील के पानी की ही नहीं थी। क्या पानी में कुछ गड़बड़ थी या सतह पर कुछ ऐसा था जिसे देखना मुश्किल था? आदर्श का मानना था कि चीजें उतनी सरल नहीं थीं जितनी वे लगती थीं। उसने जल्दी से डीन जियो को बताया कि उन्हें क्या मिला है। डीन जियो ने जल्द ही एक अन्य संरक्षक से संपर्क किया और आदर्श के साथ मिलकर मामले की जांच करने को कहा। गुरु के आने से पहले रात हो चुकी थी। आदर्श का मानना था कि उन्हें अगली सुबह तक इंतजार करना चाहिए क्योंकि रात को देखना मुश्किल था, लेकिन उनके आश्चर्य के लिए सलाहकार अच्छे मूड में नहीं थे। इसमें डरने की क्या बात है? मैं झो जाइंटियन किसी भी दानव प्राणी को आसानी से संभाल सकता हूं जो दिखाई दे सकता है। चलो चलते हैं, यह सिर्फ मेरा समय बर्बाद कर रहा है, झो जियांटियन ने कहा। झो जाइंटियन लगभग छह छात्रों को साथ लाया था। जाहिर है कि छात्र आने को तैयार नहीं थे। आखिरकार यह उस काम का हिस्सा नहीं था जो उन्हें सौंपा गया था। यदि ऐसा इसलिए नहीं होता कि जलमार्ग जो रुक गया था उनके काम की प्रगति में बाधा बन रहा था, तो वे यहाँ आने की जहमत भी नहीं उठाते। चीनी झील की यात्रा आश्चर्यजनक रूप से सुगम थी। रास्ते में उन्हें किसी भी राक्षस जीव का सामना नहीं करना पड़ा। जब वे चीनी झील पहुंचे तो आदर्श ने झील की सतह को करीब से देखा। किसी कारण से झील अब उसे पहले जैसा नहीं लगा। झील की सतह स्थिर थी। सतह पर न तो हवा थी और न ही कोई चमकदार प्रतिबिंब। हालांकि जब आदर्श थोड़ा और करीब गए तो वह झील से रात के आसमान में तारों के प्रतिबिंब देख सकते थे। यह ऐसा था जैसे झील की सतह रहस्यमय रत्नों से कशीदाकारी की गई थी, जिसके परिणामस्वरूप आश्चर्यजनक दृश्य दिखाई देता था। झील की सतह पर तारे चमक रहे थे। हवा चली, प्रकृति की सुगंध लेकर आई। आरामदायक एहसास दिन के डरावने एहसास के विपरीत था। क्या तुम अब मुझसे मजाक कर रहे हो? बिना प्रतिबिंब के इतना कुछ? झील की सतह पर कुछ भी नहीं है। पानी भी पूरी तरह से सामान्य है, झो जियांटियन ने गुस्से में कहा। हाँ, यह सिर्फ एक सामान्य झील है।
हमारे समय की बर्बादी क्या है? हम यहाँ क्यों हैं? झो जियांटियन ने आदर्श को घूर कर कहा, बेकार चुभन, तुम इतना आसान काम भी नहीं कर सकते। सिर्फ़ इसी वजह से पूरा प्रोजेक्ट ठंडे बस्ते में डाल दिया गया था। यदि आप झील के प्रतिबिंबों से इतना ही डरते हैं तो मेरा सुझाव है कि आप जितनी जल्दी हो सके इसे छोड़ दें। मैं डीन जियो को नौकरी के लिए किसी और को खोजने के लिए कहूँगा। आदर्श अवाक रह गए। पूरी बात का कोई मतलब नहीं था। रात में झील सामान्य क्यों थी जबकि दिन में इसमें स्पष्ट रूप से कुछ गड़बड़ थी? झो जियांटियन गुस्से में अपने छात्रों के साथ चला गया। आदर्श और उसके छात्रों को निराशा में एक दूसरे को देखते हुए छोड़ दिया। सर, वे बहुत अनुचित हैं। क्या उन्होंने गंभीरता से सोचा कि हम उनसे झूठ बोल रहे हैं? हम सभी जानते थे कि सुबह झील में कुछ अजीब था, काओ किनकिन ने गुस्से में कहा। इसे भूल जाओ, मैं इस मामले को फिर से देखूँगा। चलो वापस चलते हैं और आराम करते हैं। हम कल फिर आएँगे, आदर्श ने कहा। ज़रूर। आदर्श झील से और भी ज़्यादा परेशान थे जब वे तोंगजियांग शहर पहुँचे। वह अपने को अनुभवी और ज्ञानी समझता था, फिर भी आज जो हुआ उससे वह बिल्कुल अनभिज्ञ था। सबसे पहले आदर्श का मानना था कि सुबह झील की सतह पर कुछ था, कुछ ऐसा था जिससे झील दूर से बिल्कुल स्थिर दिखती थी और केवल तभी दिखाई देती थी जब वह काफ़ी करीब था। दुर्भाग्य से आदर्श ने सुबह करीब से नहीं देखा। नहीं तो वह जान जाता कि वह चीज़ क्या थी। आदर्श किसी नतीजे पर नहीं पहुँच पाए। उसने अपना समय बर्बाद करना बंद कर दिया और खिड़की से ध्यान लगाने लगा। तड़के आदर्श अभी भी अपने बिजली तत्व की खेती कर रहा था। वह अपनी ताकत को और बेहतर बनाने के लिए अपने उन्नत लाइटनिंग स्पेल को दूसरे स्तर तक ले जाने की उम्मीद कर रहा था। ठक ठक ठक। कोई उसके दरवाजे पर ज़ोर से दस्तक दे रहा था। आदर्श तुरंत खेती करना बंद कर दिया। सर, साहब, बाई होंगफेई गायब है, काओ किनकिन ने घबराई हुई आवाज़ में कहा। गुम। क्या वह सचमुच आधी रात में वेश्याओं की तलाश में निकला था? आदर्श भौहें चढ़ा और पूछा। वह अपने उपकरण अपने साथ ले गया, काओ किनकिन ने कहा। वह मूर्ख, क्या वह अपने दम पर सच्चाई खोजने की कोशिश कर रहा है? वह बहुत लापरवाह है, भले ही वह उत्कृष्टता के साथ स्नातक करने की कोशिश कर रहा हो। उसे एक बार में एक कदम उठाना चाहिए था। लानत है, मैं एक ठेठ पुराने जमाने के शिक्षक की तरह इतनी बात क्यों कर रहा हूँ? आओ, हम उसकी तलाश करें। उम्मीद है, वह किसी तरह की परेशानी में नहीं है, आदर्श ने शाप दिया। एक संरक्षक के रूप में उन्हें लगातार अपने पैर की उंगलियों पर रहना पड़ता था, क्योंकि अभिमानी छात्र सोचते रहते थे कि वे अपने दम पर कुछ प्रभावशाली कर सकते हैं। यहाँ तक कि आदर्श ने भी उस सुबह चीनी झील में अपनी रीढ़ की हड्डी में ठंडक महसूस की। झील पर जो भी चीज़ थी, वह बेहद खतरनाक थी। मामलों को अपने हाथों में लेने की कोशिश में बाई होंगफेई खुद को बड़ी परेशानी में पाएँगे। वह थोड़े समय पहले ही उन्नत स्तर पर पहुँचा था। रात बेहद शांत थी। किसी कीड़े की एक भी चीख सुनाई नहीं दे रही थी। पिचकाले आकाश में तारों द्वारा उत्सर्जित प्रकाश ही प्रकाश का एकमात्र स्रोत था। पूरी जगह मृत महसूस हुई। मुझे इसके पीछे का कारण खोजना होगा। मुझे उत्कृष्टता के साथ स्नातक होना चाहिए। मैं अपने परिवार के लिए निराश नहीं होना चाहता।
बाई होंगफेई गुस्से में बड़बड़ाई। उसने लंबी घास को एक तरफ़ धकेल दिया और धीरे धीरे चीनी झील की ओर अपना रास्ता बना लिया। चीनी झील हमेशा की तरह शांत और सुंदर थी। पहाड़ों से घिरी झील को ऐसा लगा जैसे गोमेद का एक विशाल टुकड़ा हो। बाई होंगफेई को अचानक एक अजीब सा एहसास हुआ जब उसने झील पर अपनी नज़रें जमाई। हालाँकि वह पीछे नहीं हटे। उसने हिम्मत जुटाई और झील के करीब चला गया। बाई होंगफेई ने अपना सिर बाहर निकाला और किनारे पर पहुँचते ही पानी में देखा। उसे तुरंत कुछ सूझा। उसने थोड़ी देर और दूर देखा और जब उसने झील की सतह पर तारों का एक भी प्रतिबिंब नहीं देखा तो वह चौंक गया। पानी पूरी तरह से शांत था, फिर भी यह रात के आसमान में चमकते सितारों को प्रतिबिंबित नहीं कर रहा था। खूबसूरत झील बाई होंगफेई को ठंडक दे रही थी। सरोवर की सतह पर कुछ कोमल चीज़ धड़क रही थी। हवा में एक सुखद सुगंध फैली हुई थी। बाई होंगफेई ने झील से आने वाली सघन आवाज़ें सुनी। उसने जल्द ही अनगिनत पतले पंखों को झील की सतह पर फड़फड़ाते देखा। जब पंख एक साथ फड़फड़ाते थे तो वे झील की सतह पर लहरों की तरह दिखते थे। वे तारों की रोशनी में भी कुछ झिलमिला रहे थे। इससे पहले कि बाई होंगफेई सदमे से उबर पाती। पंखों का एक विशाल गुच्छा हवा में उड़ गया और आकाश को एक बादल नीले घूंघट की तरह ढक दिया। वही नीला घूंघट शुरू में झील की सतह को ढक रहा था। बाई होंगफेई बिल्कुल अवाक रह गई। उसने अनगिनत पंखों को देखा, छोटे, नाजुक जीवन रूप जो एक विशाल घूंघट में जुड़ रहे थे जो आकाश में जादुई रूप से झिलमिला रहा था। आप यहाँ पर क्या कर रहे हैं? बाई होंगफेई के पीछे अचानक एक कोमल आवाज़ आई। आवाज़ ने बाई होंगफेई को आश्चर्यचकित कर दिया। वह जल्दी से मुड़ा और देखा कि उसके पीछे पुराने जमाने के कपड़े पहने एक औरत खड़ी है। महिला थोड़ा आगे झुक गई। उसकी झालरें उसके चेहरे के पास और उसके विशाल वक्ष के सामने लटक रही थीं। महिला ने फीकी मुस्कान बिखेरी हुई थी। उसकी चमकती हुई आँखें चंचल चेहरे के साथ उत्सुकता से बाई होंगफेई को देख रही थीं। तुम, तुमने मुझे डरा दिया। मिस, तुम यहाँ आधी रात को क्यों हो? यह बहुत खतरनाक है। बाई होंगफेई ने राहत की सांस ली जब उसने देखा कि वह एक महिला थी। महिला ने कहा, आपने मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया। मैं पर्ल इंस्टीट्यूट का छात्र हूँ। मैं यहाँ अपने स्नातक मिशन के लिए हूँ, बाई होंगफेई ने ईमानदारी से कहा। फिर तुम अकेले क्यों हो? महिला ने पूछना जारी रखा। मैं कुछ योग्य योगदान देना चाहता था, बाई होंगफेई ने अजीब तरह से कहा। क्या आपने कुछ खोजा? महिला अपने चेहरे पर उसी फीकी मुस्कान के साथ एक ओर चली गई। क्या तुमने आकाश में उड़ने वाली वस्तुएँ देखी? वे तितलियों की तरह लग रहे थे, लेकिन इतनी सारी तितलियों को पहली बार देख रहा हूँ। वे इतने अधिक थे कि उन्होंने झील की पूरी सतह को ढक लिया था। वैसे आप मुझे किसी जादूगर की तरह नहीं लगते। यदि आप दाना नहीं हैं तो सुरक्षित क्षेत्र से बाहर आना बहुत खतरनाक है। तुम खो रहे हैं, बाई होंगफेई ने पूछा। मम्मा, मुझे लगता है कि मैं खो गया हूँ।
मैं कुछ जड़ी बूटियाँ चुन रहा था। क्या मैं सचमुच सुरक्षित क्षेत्र से बाहर हूँ? महिला ने एक संक्षिप्त विराम के बाद उत्तर दिया। हाँ, तुम भाग्यशाली हो कि तुम मुझसे टकरा गए या राक्षस प्राणी तुम्हें अपनी गुफाओं में खींच कर खा जाते। आओ, मैं तुम्हें वापस ले आता हूँ, तुम कहाँ रहते हो? बाई होंगफेई ने कहा। तो तुम एक मजबूत जादूगर हो, महिला बिल्कुल भी डरी हुई नहीं लग रही थी। मुझे आपके साथ ईमानदारी से कहूं तो मैं एक उन्नत दाना हूं, बाई होंगफेई ने कहा। ओह, यह बहुत प्रभावशाली है। दरअसल आपको मेरी चिंता करने की जरूरत नहीं है। मैं इस क्षेत्र में पलाबधा हूं, इसलिए मैं यहाँ के पहाड़ों, जंगलों और झीलों से बहुत परिचित हूँ। मुझे पता है कि राक्षस प्राणियों से कैसे बचना है, महिला ने कहा। कोई रास्ता नहीं है कि मैं तुम्हें यहाँ छोड़ने जा रहा हूँ। मैं तुम्हें घर वापस लाऊंगा। आप कहाँ रहते हैं? बाई होंगफेई ने कहा। आपके मिशन के बारे में क्या? महिला ने मुस्कुराते हुए पूछा। अगर तुम्हारे साथ कुछ बुरा होता है तो मुझे बुरा लगेगा। इसके अलावा मैंने उन चीजों को पहले ही देख लिया है। मैं वापस जाऊंगा और अपने गुरु को इसके बारे में बताऊंगा और वह सरकार से उनकी देखभाल के लिए सैनिकों को भेजने के लिए कहेंगे। वैसे क्या आपने भी वो चीजें देखी? क्या आपको लगता है कि वे तितलियां हैं? बाई होंगफेई ने कहा। महिला के चेहरे की मुस्कान धीरे धीरे गायब हो गई। उसने बाई होंगफेई को देखा और एक अलग स्वर में कहा, क्या आपने कभी तितलियों को रात में दिखाई देते देखा है? आह, आप सही हैं, रुको, उन चीजों के बारे में क्या जो तितलियों की तरह दिखती हैं और रात में दिखाई देंगी? वे क्या कहलाते हैं? बाई होंगफेई ने कहा। कीट, महिला ने कहा। हाँ ठीक है, वे पतंगे होंगे। अगर मैंने इसे अपनी आंखों से नहीं देखा होता तो मुझे कभी विश्वास नहीं होता कि यहाँ इतने सारे पतंगे हैं। मुझे आश्चर्य है कि वे किस प्रकार की आपदाएं पैदा कर सकते हैं, बाई होंगफेई ने कहा। बाई होंगफेई का दिमाग पतंगों में डूबा हुआ था। ऐसा कहा जाता था कि पतंगे टिड्डियों के समान होते हैं, इस प्रकार के विनाशकारी जीव जो किसी स्थान को बंजर छोड़ सकते हैं। यह पतंगों के बड़े पैमाने पर पुनरुत्पादन का मौसम भी हुआ। उसने अपने देश के पश्चिम में विनाशकारी दानव टिड्डियों के बारे में सुना था। वह पूर्व दिशा में था, इस प्रकार आसपास अधिक टिड्डियां नहीं थीं। हालांकि यहाँ बहुत सारे पतंगे थे। बाई होंगफेई ने अचानक पंखों के फड़कने की आवाज सुनी, उसके बाद हवा का एक तेज झोंका आया जिसने उसे आश्चर्यचकित कर दिया। मिस, बाहर देखो, हवा तेज हो रही है। बाई होंगफेई ने अनजाने में अपने बगल वाली महिला की रक्षा करने की कोशिश की। हालांकि जब वह महिला के सामने कदम रखने ही वाला था तो उसने देखा कि वह अपने पैरों को क्रॉस करके खड़ी है और उसकी आंखें ठंडी हैं। उसकी पीठ पर विशाल कोमल पंखों का एक जोड़ा भी था। पंख स्पष्ट रूप से कुछ जादुई उपकरण नहीं थे। ऐसा लगता था कि वे उसकी पीठ से बाहर निकल आए हैं और विशाल पंखों की धड़कन से हवा का तेज झोंका पैदा हुआ था। बाई होंगफेई उस समय अवाक रह गई जब उसने देखा कि पतंगे आकाश से बवंडर की तरह नीचे गिर रहे हैं और पतंगे के पंखों वाली महिला को घेरे हुए हैं।
हवा में धूल सा पराग छिटक गया। उसमें एक अनोखी सुगंध थी। हवा द्वारा लिए गए परागकण बाई होंगफेई की नाक में प्रवेश कर गए। उन्हें गहरी उनींदापन ने घेर लिया। आप कौन हैं? बाई होंगफेई ने जाते रहने की पूरी कोशिश की और महिला से पूछा। आपके पास निश्चित रूप से बहुत सारे प्रश्न हैं, महिला ने कहा। बाई होंगफेई ने भागने की कोशिश की, लेकिन उनींदापन धीरे धीरे तेज हो गया। अंततः वह बेहोश होकर झील के किनारे घास पर गिर पड़ा। जल्द ही अनगिनत पतंगे उसके पास उतरे और उसे हवा में उठाने के लिए एक स्ट्रेचर बनाया। महिला गहरे जंगल में चली गई। बाई होंगफेई को ले जाने वाले पतंगे उसके पीछे पीछे चल रहे थे। चांदनी के नीचे महिला और उसके पतंगे जल्द ही गायब हो गए। झील भी शांत हो गई। आदर्श और काओ किनकिन पूरे रास्ते चीनी झील तक भागे, लेकिन उन्होंने कुछ भी असामान्य नहीं देखा। बादलों ने तारों को रोकना शुरू कर दिया था, लेकिन वे अभी भी झील की सतह पर कुछ प्रतिबिंब देख सकते थे। हवा चलने पर चांदनी झील पर झिलमिला उठी, जिससे आश्चर्यजनक दृश्य दिखाई दिया। सर, बाई होंगफेई यहाँ नहीं है। काओ किनकिन ने जगह के चारों ओर खोज की, लेकिन उसने बाई होंगफेई को नहीं देखा। आदर्श ने भौहें चढ़ाते हुए कहा, वह यहाँ था और वह किसी तरह के खतरे में है। आदर्श को जमीन पर बाई होंगफेई का स्कूल बैज मिला था। यह संभावना थी कि बाई होंगफेई ने जानबूझकर इसे पीछे छोड़ दिया था, क्योंकि यह किसी और को देखने से रोकने के लिए घास के नीचे छिपा हुआ था। आह! क्या वह दुष्ट प्राणियों द्वारा छीन लिया गया था? काओ किनकिन ने चिंतित होकर कहा, मुझे ऐसा नहीं लगता। यहाँ लड़ाई का कोई निशान नहीं है। मैंने खून का कोई निशान नहीं देखा। आदर्श ने कहा, लड़ाई का कोई निशान नहीं था, लेकिन कोई अन्य निशान भी नहीं थे। आदर्श गहरी सोच में पड़ गए। बाई होंगफेई वास्तव में कहा थी? क्या उसने झील के बारे में कुछ असामान्य देखा? सर, अब हमें क्या करना चाहिए? काओ किनकिन ने पूछा। यह लोग निकटतम हंटर यूनियन की शाखा में जाओ और उन्हें किसी को भेजने के लिए कहो। आदर्श ने काओ किनकिन को अपना हंटर मास्टर बैच सौंप दिया। एक हंटर मास्टर को खोज करने का अधिकार था। कई शिकारी योगदान अंक अर्जित करने के लिए हंटर मास्टर की खोज को स्वीकार करने को तैयार थे। आदर्श ने बहुत सारे योगदान अंक बचाए थे। जब तक उसने एक निश्चित मात्रा में योगदान बिंदुओं की पेशकश की, तब तक कई शिकारी एक खोज को स्वीकार करने के लिए तैयार थे, खासकर जब वह स्थान सुरक्षित क्षेत्र से बहुत दूर नहीं था। सर, आप एक हंटर मास्टर भी हैं? कि बहुत अच्छा है, काओ किनकिन ने प्रशंसा में कहा। आगे बढ़ो, मैं चारों ओर पहाड़ में खोज जारी रखूंगा, आदर्श ने कहा। जरूर, मैं जाऊंगा। काओ किनकिन के चले जाने के बाद आदर्श ने फिर से झील के चारों ओर खोज की, लेकिन उसे कुछ भी उपयोगी नहीं मिला। वह वापस उस स्थान पर गया जहां उसे बिल्ला मिला था और फिर से गहरी सोच में पड़ गया। इस बीच चंद्रमा जो बादलों के पीछे छिपा था, धीरे धीरे उनके पीछे से निकल आया। जिस क्षेत्र में आदर्श खड़ा था, उस क्षेत्र पर चमकदार चांदनी चमक रही थी।
आदर्श ने तुरंत अपने चारों ओर कुछ चमकते देखा। यह क्या है? आदर्श तेज़ी से चमकती धूल देखा। चमकती धूल विरल थी, लेकिन वह एक पगडंडी को जंगल में गहराई तक जाते हुए देख सकता था। आदर्श नहीं बता सकता कि कौन सा प्राणी अपने पीछे चमकदार धूल के निशान छोड़ जाएगा। उसने निर्णायक रूप से जंगल में पगडंडी का पीछा किया। जंगल में बेहद अंधेरा था, क्योंकि चांदनी छतरी में प्रवेश करने में असमर्थ थी। चमकीली धूल धीरे धीरे बढ़ती जा रही थी, जिससे आदर्श के लिए निशान को पहचानना मुश्किल हो गया था। आदर्श ने अचानक पानी बहने की आवाज़ सुनी। उसने कुछ और भी सुना। आदर्श करीब गया और एक धारा की खोज की। पानी बहुत साफ़ था। चांदनी में उसे बिस्तर पर पड़े कंकड़ भी दिखाई दे रहे थे। आदर्श ने ध्वनि के स्रोत की ओर देखा और एक आकर्षक आकृति को धारा के पास एक चट्टान पर बैठे देखा। वह अपने दुबले पतले पैरों को पानी में भिगो रही थी। उसके बाल काले और लंबे थे, झरने की तरह। ऐसा लग रहा था जैसे उसने अभी अभी स्नान किया हो। वह अपने गीले बालों को हाथों से संवार रही थी। आदर्श उत्सुक था। यहाँ एक महिला क्यों थी? क्या वह एक शिकारी थी जो क्षेत्र के आसपास कुछ राक्षस जीवों का शिकार कर रही थी? शायद वह उससे पूछ सकता था कि क्या उसने बाई होंगफेई को देखा है। आदर्श महिला के पास गया। हालाँकि जब वह करीब गया तो उसे तुरंत एहसास हुआ कि उसने गलती की है। जब महिला अपने बालों में कंघी कर रही थी, तब उसकी छाती पूरी तरह से हवा के संपर्क में आ गई थी। उसकी हरकत से वे थोड़ा हिल रहे थे। चांदनी आदर्श को सही कोण प्रदान कर रही थी। वह पानी की झिलमिलाती बूंदों को धीरे धीरे उसके स्तनों पर फिसलते हुए भी देख सकता था। अंधेरा था और चांदनी रोशनी का एकमात्र स्रोत थी, लेकिन आदर्श अभी भी देख सकता था कि महिला की त्वचा कितनी सही थी। यह जेड की तरह गोरा था, उसके कंधे, कमर और पैर पतले थे, लेकिन उसकी हलचल चौंकाने वाली थी। चट्टान पर अंकित उसके तल का आकार भी कला के एक अति सुंदर टुकड़े की तरह था। आदर्श ने तुरंत महसूस किया कि उसका मुँह सूख रहा है। वह धीरे धीरे पीछे हटना चाहता था, लेकिन महिला पहले ही घूम चुकी थी। वह पहली बार में थोड़ी उलझन में दिखी, लेकिन आदर्श की मौजूदगी का पता चलने पर उसकी आँखें जल्द ही सदमे और गुस्से से भर गईं। यह गलतफहमी है, मुझे नहीं पता था कि तुम्हारे पास कोई कपड़े नहीं हैं। अंधेरा भी बहुत है, इसलिए मैं कुछ भी स्पष्ट नहीं देख पा रही थी, आदर्श घूमा और खुद को समझाया। महिला को स्पष्ट रूप से विश्वास नहीं हुआ। चांदनी इतनी चमकीली थी और वह आदमी से अंधेरे की आभा भी महसूस कर सकती थी। इसका मतलब था कि आदमी कुछ हद तक अंधेरे में देखने में सक्षम था। उसने सब कुछ देखा होगा। महिला ने दांत भींच लिए। यदि वह अपनी उपस्थिति नहीं छुपा रहा होता तो वह उसे बहुत पहले देख लेती। आप यहाँ पर क्या कर रहे हैं? महिला ने जल्दी से अपने कपड़े पहन लिए। वह आश्चर्यजनक रूप से शांत थी। मेरा एक छात्र लापता है। मैं सोच रहा हूँ कि क्या आपने उसे यहाँ देखा है। जिसके बारे में बात करते हुए आप जैसी महिला के लिए सुरक्षित क्षेत्र के बाहर स्नान करना बहुत खतरनाक है। आदर्श थोड़ा निराश हुआ जब उसने महिला को जल्दी से अपने कपड़े पहने देखा। वह इतना मूर्ख क्यों था कि महिला के सामने अपनी उपस्थिति का पर्दाफाश कर रहा था। वह उसकी उत्कृष्ट काया पर कुछ और नज़र डाल सकते थे। इतने अच्छे शरीर वाली महिला मिलना अत्यंत दुर्लभ था। क्या आप करीब आ सकते हैं?
मैं आपको ठीक से सुन नहीं पा रही थी, महिला ने कहा। मैं कह रहा था कि मेरा एक छात्र लापता है, इसलिए मैं उसकी तलाश करने के लिए यहाँ आया हूँ। क्या तुमने उसे देखा था? आदर्श करीब चला गया। आदर्श इस बार महिला का चेहरा साफ देख पा रहा था। वह इतनी खूबसूरत थी कि ऐसा लगता था जैसे वह किसी पेंटिंग से निकली हो। उसकी सुंदरता अलौकिक थी। यहाँ तक कि आदर्श, जिसने कई सुंदर महिलाओं को देखा था, उसके रूप से चकित था। आदर्श उत्तेजित हो गया जब उसने याद किया कि कैसे उसने एक सेकंड पहले महिला के नग्न शरीर को देखा था। मैंने उसे नहीं देखा, महिला बोली। ओह ओह, यह अफसोस की बात है, लेकिन तुम यहाँ अकेले क्यों हो? आदर्श ने पूछा। इससे आपका कोई मतलब नहीं, महिला गुस्से से बोली। तुम एक जादूगर की तरह नहीं लग रहे हो, आदर्श ने कहा। आपको किसने बताया कि केवल जादूगरों को ही सुरक्षित क्षेत्र छोड़ने की अनुमति है? क्या आप दानव प्राणियों से नहीं डरते? आदर्श ने फिर पूछा। बिल्कुल नहीं, महिला ने कहा। मैंने सुना है कि इस पहाड़ में एक मादा आदमखोर राक्षस है। निश्चित रूप से आप वह नहीं हैं जिसके बारे में वे बात कर रहे हैं। आदर्श ने महिला की ओर देखते हुए उत्सुकता से पूछा। महिला चौंक गई। उसकी आंखों का रंग धीरे धीरे बदल गया। हाँ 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 मैं तो मजाक कर रहा था। तुम्हारे जैसा सुंदर राक्षस मैंने कभी नहीं देखा। वैसे मैंने ईमानदारी से तब कुछ भी नहीं देखा था। मुझे आशा है कि आप बुरा नहीं मानेंगे। यदि आप करते हैं तो मैं इसके लिए जिम्मेदार ठहराने को तैयार हूं। मेरे पास वास्तव में कोई ताकत नहीं है, लेकिन मैं हमेशा एक जिम्मेदार व्यक्ति रहा हूं, आदर्श ने कहा। महिला का चेहरा ठंडा था, फिर भी वह इसे न दिखाने की कोशिश कर रही थी। उसने दूसरी दिशा में इशारा किया और कहा, मैंने उस तरफ कुछ अजीब शोर सुना। यदि आपका छात्र गायब है तो आप जा सकते हैं। वैसे अगर आपने उस समय कुछ देखा तो मैं कसम खाता हूं कि मैं आपकी आंखें खोदने जा रहा हूं। मैं वास्तव में एक महिला राक्षस हूं। मैंने ईमानदारी से कुछ भी नहीं देखा। क्या यह सही तरीका है? आदर्श उस दिशा में चला गया जिस ओर महिला इशारा कर रही थी। रास्ता घनी झाड़ियों और लताओं से ढका हुआ था। एक वयस्क के लिए इससे गुजरना मुश्किल था। आदर्श ने रास्ता साफ करने के लिए जल्दी से आग की लपटों को बुलाया। प्रचंड सूर्यास्त के प्रकाश ने चारों ओर प्रकाश डाला और अंधकार को दूर भगाया। महिला के चेहरे पर रोशनी चमक उठी। उसके चेहरे पर बर्फीले भाव गायब हो गए। जब उसने आदर्श के हाथ में लगी आग को देखा तो वह थोड़ी डरी हुई लग रही थी। पीछे हट जाओ, महिला ने जल्दी से अपना हाथ हिलाया और शाखाओं को हिलना बंद करने का इशारा किया। आदर्श घूमा। जब उसने महिला के चेहरे पर अजीब भाव देखा तो उसने पूछा, क्या तुम वापस जाने की योजना नहीं बना रही हो? यह यहां बहुत खतरनाक है। मेरा छात्र इस क्षेत्र में लापता हो गया है। जब मैं छोटा था तब से मैं इस जगह के करीब रह रहा हूं। यहाँ आसपास ज्यादा खतरनाक जीव नहीं है, महिला मुस्कुराई, अपने इरादे छुपाने की कोशिश कर रही थी। आदर्श भी मुस्कुराया। उसने औरत की आंखों में देखा और कहा, या शायद इसलिए कि तुम यहाँ सबसे खतरनाक प्राणी हो। महिला उसकी बातों से चौंक गई। वह जल्दी से गुस्से में दिखी। उसने कभी नहीं सोचा था कि युवक उसके वेश को इतनी आसानी से देख सकता है।
वह मदद नहीं कर सकती थी, लेकिन आश्चर्यचकित थी कि युवक ने उसकी असली पहचान कैसे जान ली, क्योंकि ज्यादातर लोग उसके रूप और उसके स्वभाव के कारण उस पर शक नहीं करेंगे। आप जैसी खूबसूरत महिला हमेशा पुरुषों के लिए घातक होती है। हाँ हाँ हाँ। क्या है वह? अगर आपको मेरी बात पसंद नहीं आई तो मैं इसे वापस ले लूंगा, आदर्श अचानक हंस पड़े। वह बिल्कुल अलग व्यक्ति की तरह काम कर रहे थे। महिला एक बार फिर अवाक रह गई। उसे तुरंत उस गमवार आदमी को शाप देने की इच्छा हुई। इसने उसे काफी डरा दिया था। उसने सोचा कि वह आदमी एक शिकारी था जो उसे स्थापित करने की कोशिश कर रहा था। उसने लगभग उसे चुप कराने का फैसला किया। मैडम, आपका नाम क्या है? मैं आदर्श हूं, आपसे मिलकर अच्छा लगा, आदर्श ने कहा। महिला ने यह देखकर राहत की सांस ली कि पुरुष ने उसके भेष में नहीं देखा था। उसने कहा, मैं यू शीशी हूं, मैं इस क्षेत्र से काफी परिचित हूं। क्या मुझे आपके छात्र को खोजने में आपकी मदद करनी चाहिए? यह बहुत अच्छा होगा, आदर्श ने सिर हिलाया। चांदनी के नीचे जंगली में एक भव्य महिला को उसके साथ रखने का विचार कितना मोहक था। टस्क टस्क टस्क। ठीक है, वह यहां फिर से क्यों आया था? यूशीशी के निर्देशों का पालन करते हुए आदर्श उसके साथ जंगल में चला गया। आदर्श ने थोड़ी देर बाद एक खुशबू उठाई। उसने शर्माते हुए कहा, क्या तुम सच में यहां सभ्यता से दूर रह रहे हो? आपको खाना और जरूरत का सामान कहां से मिलता है? आदर्श सुरक्षित क्षेत्र के बाहर रहने वाले लोगों के विशेष समूहों के बारे में सुना था। वे कुछ पारंपरिक तरीकों का उपयोग करके दानव प्राणियों को उन्हें परेशान करने से रोकने में सक्षम थे, जैसे कि प्राचीन राजधानी के बाहर के गांवों में था। मम्मा, मेरे पास एक अनोखी सुगंध है जो दानव प्राणियों को मुझ पर हमला करने से रोकती है, यू शीशी ने आधी अधूरी आवाज में कहा। यह आश्चर्यजनक है, मुझे इसे सूंघने दो, आदर्श ने अपनी नाक को और करीब से चिपका लिया। यू शीशी तुरंत शर्मा गई। उसने उसे देखा और बोला, तुम एक झटका हो। मैं बस उत्सुक हूं। यदि हम आपकी सुगंध का उपयोग कर सकते हैं तो हम जादूगर राक्षसों के क्षेत्रों में स्वतंत्र रूप से विचरण कर सकते हैं, जैसा कि हम चाहते हैं। हमें डरपोक शहरों में नहीं छिपना पड़ेगा, आदर्श ने सख्त नजर से कहा। यू शीशी ने कोई जवाब नहीं दिया। उसकी अभिव्यक्ति थोड़ी ठंडी थी। मैं सिर्फ मजाक कर रहा हूं, ठंडे दिखने के साथ क्या है? आपको और मुस्कुराना चाहिए। आप इस तरह युवा और सुंदर दिखते हैं। मेरी तरह, इसलिए मैं इतना सुंदर हूं, आदर्श ने जारी रखा। आप कितने बेशर्म हो सकते हैं, यू शीशी उसके जैसा आदमी कभी नहीं मिला था। एक बार जब वे जंगल में और गहरे चले गए तो वह आदमी इसकी कीमत चुकाने वाला था। क्या आपको नहीं लगता कि मैं सुंदर हूं? जरा बारीकी से देखें। यह बहुत अंधेरा है, मैं आपको स्पष्ट रूप से नहीं देख सकता। आप मुझे तब छू सकते हैं। क्या आप कृपया चुप रह सकते हैं? पेड़ धीरे धीरे घने होते गए। आदर्श पहले ही अपनी दिशा खो चुके थे। उसने सूंघा और पाया कि हवा थोड़ी नम थी। पत्ते नम थे तो जमीन भी नम थी। वृक्षों पर भी पानी की बूंदें टपक रही थीं, मानो उन्हें पसीना आ रहा हो। हालांकि यह उस तरह की नमी नहीं थी जिससे लोगों को खुजली और फफूंदी लगे। ऐसा लग रहा था कि मन को सुकून देने वाली एक फीकी अनोखी खुशबू आ रही है। आदर्श ने अपने आसपास की जांच की और पूछा, क्या तुमने सच में यहां से एक शोर सुना है? क्या आप सुनिश्चित हैं कि मेरा छात्र यहां है?
आदर्श ने यू शीशी का समर्थन किया। महिला की आँखें छलक पड़ी। जब वह आदर्श से उसकी सुरक्षा कम करने के लिए बात कर रही थी, तब उसने पेड़ों के पीछे छिपे हुए पतंगों को आदेश देने के लिए धीरे धीरे अपनी उंगली घुमाई। वैसे आप किस आग का उपयोग कर रहे थे? यह उन दानों की आग से अलग क्यों थी जिन्हें मैंने पहले देखा था? यूशीशी ने उत्सुकता से पीछे से आदर्श के पास आते हुए पूछा। ओह, यह प्रबल सूर्यास्त की आग है, एक शक्तिशाली आग जो मैंने रेगिस्तान में पाई थी। यह कीड़ों और कीड़ों के खिलाफ विशेष रूप से प्रभावी है। हो क्या यह मेरे छात्र का बैग नहीं है? आदर्श चिल्लाया। यू शीशी दंग रह गया। उसने जल्दी से आदर्श पर घात लगाने की तैयारी कर रहे पतंगों को भगा दिया। यू शीशी को पता था कि कुछ आग विशेष रूप से कीट प्रकार के जीवों के खिलाफ घातक थी। अगर वह इस आदमी को तुरंत अपने वश में करने में विफल रही तो उसके छोटे जीवों को भारी नुकसान उठाना पड़ेगा। बहुत अच्छा, वह यहाँ है। वह भी घायल नहीं है, लेकिन वह वह सो रहा है। आदर्श ने बाई होंगफेई को एक गीली झाड़ी में पाया। युवक को चोट नहीं आई थी, लेकिन वह होश खो बैठा था। आदर्श उसे जगाने में असमर्थ था। अगर उसने मूर्ख की नब्ज महसूस नहीं की होती तो वह मान लेता कि वह आदमी पहले ही मर चुका है। आपकी छात्रा यहाँ सोने के लिए बहुत बोल्ड है, यूशीशी ने हमले को बंद करने के बाद आदर्श से कहा। ऐसा लगता है कि उसे कुछ पौधों ने सुला दिया है, आदर्श ने भौहें चढ़ाई। मुझे देखने दो, यूशीशी ऊपर गया और बाई होंगफेई की स्थिति का निरीक्षण करने का नाटक किया। मुझे भी ऐसा ही लगता है। मैंने इस तरह के पौधे पहाड़ पर पहले भी देखे थे। क्या आप जानते हैं कि उसे कैसे जगाना है? आदर्श ने पूछा। यूशीशी ने सिर हिलाया। इसे भूल जाओ, मैं उसे पहले शहर वापस लाऊँगा। शायद मरहम लगाने वालों को पता होगा कि उसे कैसे जगाना है। मेरे साथ आओ, मैं तुम्हें यहाँ पहाड़ में नहीं छोड़ना चाहता, आदर्श ने कहा। जरूर, मैं भी शहर के करीब रहता हूँ, यू शीशी ने कहा। आदर्श ने बाई होंगफेई को अपनी पीठ पर बिठाया और वापस रास्ते में यू शीशी से बातचीत की। वह उस सुगंध में काफी रुचि रखता था जिसने उसे दानव प्राणियों के लिए अदृश्य बना दिया था। दुर्भाग्य से यू शीशी अपना रहस्य साझा करने के लिए तैयार नहीं दिख रही थी। आदर्श ने इसे मजबूर नहीं किया। ऐसा नहीं था कि वह उसकी मर्जी के बिना उस पर प्रयोग करने के लिए उसे टेबल पर बांध सकता था। जब वे पहाड़ की तलहटी में पहुंचे तो आदर्श ने देखा कि लोगों का एक बड़ा समूह अपनी दिशा में आगे बढ़ रहा है। जिस तरह से उन्होंने कपड़े पहने थे, उसे देखते हुए वह आसानी से बता सकते थे कि वे शिकारी हैं। यूशीशी आदर्श के पीछे पीछे चल रहा था। उसने कोने को मोड़ने के बाद ही लोगों के समूह को देखा। उसे तुरंत कुछ एहसास हुआ और उसने आदर्श पर अपनी नजरें टिका दी। क्या आपने उन्हें आने के लिए कहा था? यूशीशी ने ठंडेपन से कहा। हाँ, आदर्श ने सिर हिलाया। यूशीशी ने अपनी उंगली को फिर से हिलाया, जबकि उसने धीरे धीरे एक आभा बिखेरी। उसे सबसे ज्यादा झूठ बोलने से नफरत थी। वो आदर्श के साथ नरमी से पेश आई थी क्योंकि उसे लगा था कि वो उसके लिए कोई खतरा नहीं है।
उसके आश्चर्य करने के लिए उस आदमी ने शिकारियों के एक झुंड को उसके लिए एक जाल स्थापित करने के लिए कहा था। उसके पास शिकारियों द्वारा पीछा किए जाने के लिए पर्याप्त था। यूशीशी आदर्श पर अपनी चाल चलने ही वाली थी कि वह आदमी तेज़ी से काओ किनकिन के पास गया और कहा, मैंने उसे ढूंढ लिया। आने के लिए धन्यवाद, मैं अभी भी आपको सभी योगदान बिंदु दूँगा जिनका मैंने वादा किया था। इसके बारे में खेद। शब्द सुनते ही शिकारी मुस्कुरा दिए। योगदान अंक अर्जित करने के लिए उन्हें कुछ भी करने की आवश्यकता नहीं थी। वे और क्या मांग सकते थे? शिकारी इसे स्वीकार करने के लिए तैयार थे। यू शीशी स्थिर खड़ा रहा। वह मदद नहीं कर सकती थी, लेकिन नाराज़ महसूस कर रही थी। क्या यह लड़का जानबूझकर उसे परेशान करने की कोशिश कर रहा था? सर, वह खूबसूरत महिला भी आपके साथ क्यों है? काओ किनकिन ने यूशीशी को देखा और आश्चर्य से कहा। वह जंगल में खो गई थी, इसलिए मैं उसे भी अपने साथ ले आया। ओह, उसने मुझे बाई होंगफेई को खोजने में भी मदद की, मुझे उसका शुक्रिया अदा करना चाहिए, आदर्श ने कहा। यूशीशी को शिकारियों के आसपास घूमना पसंद नहीं था। कुछ देर रुकने के बाद वह चली गई। आदर्श यूशीशी से अलग होने के लिए अनिच्छुक लग रहा था। हालाँकि महिला के दूर जाते ही उसके हाव भाव बदल गए। सर, क्या गलत है? काओ किनकिन ने पूछा। मैं उससे एक अजीब आभा महसूस कर सकता हूँ। शायद यही कारण है कि पानी बहना बंद हो गया है, आदर्श ने कहा। सर, आपने उसे क्यों नहीं पकड़ा? आदर्श ने कहा, अगर बाई होंगफेई मर गई थी, जब मैंने उसे पाया था तो मैं उसके साथ आसानी से नहीं रहा होता। चूँकि यू शीशी ने बाई होंगफेई को नहीं मारा, इसका मतलब था कि बाई होंगफेई ने कुछ ऐसा देखा होगा जो उसे नहीं देखना चाहिए था। यू शीशी के पास उसे सुलाने के अलावा कोई चारा नहीं था। जैसे आदर्श उसे सतर्क नहीं करना चाहता था। वह जानना चाहता था कि यू शीशी क्या कर रहा था। लेकिन सर, वह मुझे काफ़ी सामान्य लगती है, काओ किनकिन ने कहा। इसका मतलब है कि आप पर्याप्त अनुभव नहीं कर रहे हैं, क्योंकि जब कोई चीज़ आपके लिए खतरा पैदा कर सकती है तो आप सतर्क नहीं होते हैं, आदर्श ने काओ किनकिन के सिर पर दस्तक दी। सर, आप मुझसे ज़्यादा उम्र के नहीं हैं, काओ किनकिन ने गलत चेहरे के साथ विरोध किया। झो लिक्सिन को उसका पीछा करने के लिए कहो। अगर मैं उसके आसपास घूमता रहता हूँ तो वह संदिग्ध हो सकती है। इसके अलावा मैं लो प्रोफ़ाइल रखने के लिए बहुत सुंदर हूँ। झो लिक्सिन के पास मिस्टर एवरेज का चेहरा है। उसे उसका पीछा करने में परेशानी नहीं होगी, आदर्श ने कहा। काओ किनकिन एक पल के लिए अवाक रह गया। उसने धीरे से कहा, सर, आप बहुत मजाकिया हैं। काओ किनकिन, ऐसा लगता है कि तुम स्कूल में कुछ और साल बिताना चाहते हो, आदर्श ने काओ किनकिन को देखा। सर, मुझे खेद है, आप अब तक मिले सबसे सुंदर व्यक्ति हैं। उस मूर्ख बाई होंगफेई को इतने लंबे समय तक उठाए रखने के बाद मेरी पीठ में थोड़ा दर्द हो रहा है। थोड़ी मालिश मदद कर सकती है। अवश्य। बाई होंगफेई नहीं जागी। यहाँ तक कि डॉक्टरों को भी नहीं पता था कि अस्पताल में भर्ती होने के बाद क्या करना है। बाई होंगफेई घायल नहीं हुई थी, न ही वह किसी श्राप के अधीन थी। वह लगातार निष्क्रिय अवस्था में रोगी की तरह सो गया था। उनकी स्थिति बिल्कुल सामान्य थी। भूख लगने पर भी उसका पेट गुर्राता था। डॉक्टर उसे केवल सुई भरकर ही खिला सकते थे। आदर्श भी सिर दर्द कर रहा था। वह जानना चाहता था कि नदी का बहना क्यों बंद हो गया है।
यह संभावना थी कि बाई होंगफेई को इसके बारे में कुछ सुराग मिले होंगे, लेकिन वह अभी भी सो रहा था। क्या आप में से किसी को कोई सुराग मिला? आदर्श ने पूछा। आदर्श तब से बाकी छात्रों को नदी की जांच के लिए भेज रहे थे, लेकिन जब भी वे आसपास होते थे नदी बिल्कुल सामान्य थी। हालांकि जैसे ही वे चले गए, पानी फिर से बहना बंद हो जाएगा। टोंगजियांग तक पानी की एक भी बूंद नहीं पहुंच सकती थी, जिससे डीन जियो के गठन के लिए काम करना असंभव हो गया। वाटर सर्कुलेशन मैजिक फॉर्मेशन तभी काम करेगा जब पानी बह रहा होगा, फसलों की सिंचाई में मदद करेगा और शहरों और कस्बों की रक्षा करेगा। सर सर, हमें पता चला है कि बाई होंगफेई के अलावा कस्बे के कुछ अन्य लोगों में भी यही लक्षण दिखाई दे रहे हैं। क्या आप जाकर देखना चाहते हैं? काओ किनकिन ने कहा। आदर्श सोचा। उन्हें और सुराग चाहिए थे। उन्हें अभी भी पता नहीं था कि यू शीशी इन लोगों को क्यों सुलाना चाहता था। वह क्या छिपाने की कोशिश कर रही थी? केवल वही जानता था जिसने घंटी को बांधा था, उसे खोलना जानता था। वे केवल यू शीशी से उत्तर पा सकते थे। झो लिक्सिन आया और आदर्श के पास गया। सर, यह बुरा है। जिस महिला पर आपने मुझे नजर रखने के लिए कहा था, उसे सिटी हंटर्स ने गिरफ्तार कर लिया था। जब मैंने उनसे पूछा तो उन्होंने मुझे बताया कि वह एक दुष्ट कीट है जिसने कई लोगों की हत्या की है। शहर के शिकारी? मोथ वुमन? आदर्श चकित था। उन्हें अचानक उन अफवाहों की याद आई जो उन्होंने पिछले दिनों चोंगमिंग द्वीप पर होने के दौरान सुनी थी। जाहिर है, वुजेन में एक पतंगा महिला थी जो रात में दिखाई देती थी और लोगों को मारती थी। क्या यू शीशी पतिव्रता थी? श्रीमान, हमें एक समस्या है। आदर्श अभी इस चौंकाने वाली खबर से उबरे भी नहीं थे कि एक और छात्र उनके पास आया। क्या चल रहा है? आदर्श ने पूछा। कई बच्चे डोंगझा में अचानक बेहोश हो गए हैं, वे अस्पताल जा रहे हैं, छात्र चिल्लाया। कुछ ही देर बाद पूरे अस्पताल में रोने की आवाजें सुनाई दी, जिनमें ज्यादातर महिलाएं और बुजुर्ग थे। आदर्श ने बाहर जाकर देखा कि कई माता पिता अपने बच्चों को अस्पताल ले आए थे। अचानक से चिकित्सा कर्मी बुरी तरह व्यस्त हो गए। आदर्श वार्ड में गए और देखा कि सभी बच्चे बेहोश थे। उनका ऑरा बेहद कमजोर था, मानो वे गंभीर रूप से बीमार पड़ गए हों। बेहोश बाई होंगफेई के समान हर बच्चे में समान लक्षण थे। हालांकि बाई होंगफेई बेहतर स्थिति में थी क्योंकि वह पूरी तरह से ठीक थी, इसके अलावा वह जगने में असमर्थ थी। प्रमुख वेई, क्या आपके आदमियों ने पतंगे वाली महिला को नहीं पकड़ा? शायद यही वजह रही होगी कि हमारे बच्चों का इस तरह अंत हुआ। एक महिला रोते हुए चिल्लाई। हाँ, यह वह होना चाहिए। कस्बे में कुछ समय से ऐसे ही मामले सामने आ रहे हैं। किसने सोचा होगा कि यह राक्षसी इतनी क्रूर है कि बच्चों को भी नुकसान पहुंचा सकती है। आपको बच्चों को बचाना चाहिए, एक बूढ़े आदमी ने कहा। नहीं, हम अभी चलते हैं। एक बार पतिंगे की मृत्यु हो जाने के बाद हमें श्राप से छुटकारा पाने में सक्षम होना चाहिए, किसानों के झुंड ने जमकर हंगामा किया। बच्चों को अचेत और महिलाओं को सिसकते देख पुरुष आग बबूला हो गए और उन्होंने इसके लिए पतिव्रता महिला को जिम्मेदार ठहराया। वे जल्दी से अस्पताल से चले गए। आदर्श चौंका। उसने क्रोधित पुरुषों के समूह का भी पीछा किया। कृपया शांत हो जाओ, आप में से कोई भी जादू का उपयोग करना नहीं जानता है। अब लापरवाह होने का कोई फायदा नहीं है।
बस इसे हम पर छोड़ दें, सिटी हंटर्स इसे संभाल लेंगे। कप्तान फेंग गुआंगकुओ ने कहा। नहीं, हम उसे अपने हाथों से मार देंगे। हाँ, वह कुछ समय से शहर के चारों ओर डर फैला रही है और अब वह बच्चों को नुकसान पहुँचा रही है। हमें परवाह नहीं है कि वह इंसान है या राक्षस, हम उसकी त्वचा को ज़िंदा करने जा रहे हैं। उनका गुस्सा संक्रामक था। कस्बे में कई लोगों के लापता होने और अजीबोगरीब तरीके से मरने के बाद एक पतंगे वाली महिला के बारे में अफवाह के डर से कस्बे के लोग लगातार जी रहे थे। शहर के शिकारियों ने शहर का अनगिनत दौरा किया था, फिर भी उन्होंने इसे रोकने के लिए कुछ नहीं किया। शहर के लोग पतंगे वाली औरत से डरते थे, लेकिन अब जबकि उनके बच्चे बीमार पड़ गए थे और पतंगे वाली औरत को गिरफ़्तार कर लिया गया था, जो दबाव वे महसूस कर रहे थे, उसने उन्हें तामसिक जानवरों में बदल दिया था। लोगों का एक पूरा झुंड जल्दी से टाउन हॉल के प्रवेश द्वार पर पहुँच गया और सीधे मुख्य हॉल में भाग गया। वे अजय थे। कहाँ है पतंगे औरत? अगर मेरे बच्चे को कुछ होता है तो मैं यह सुनिश्चित करूँगा कि वह इसके लिए भुगतान करे, एक मांसल किसान गुस्से में बोला। वहाँ है वह पुरुषों में से एक ने जल्दी से एक महिला को केंद्र के करीब एक पत्थर के खंभे से मजबूती से बंधा हुआ देखा। सिटी हंटर्स भी आसपास थे। उन्होंने उम्मीद नहीं की थी कि शहरवासी एक उग्र ज्वार की तरह भागते हुए आएँगे। वे तुरंत उन्हें रोकने के लिए ऊपर गए। शशि, तुम यहाँ क्यों हो? किसान जो समूह का नेतृत्व कर रहा था अचानक उसके ट्रैक में जम गया। वह बर्फ़ से बनी जंजीरों से खंभे से बंधी महिला को एकटक देखता रहा। बाकी आदमी भी गूँगे थे। महिला का जाना पहचाना चेहरा देखते ही उनका कातिलाना चेहरा उतर गया। कप्तान, क्या? क्या आपने गलती की है? शशि हम में से एक है, विशाल व्यक्ति गुआन पिंग ने कहा। कप्तान फेंग गुआंगकुओ ने आह भरी और कहा, हमने कोई गलती नहीं की। यही कारण है कि हम नहीं चाहते कि आप यहाँ आएँ। लेकिन शशि एक दयालु महिला है, वह पतंगा महिला कैसे है? गुआन पिंग ने दूसरों की ओर से कहा। एक दयालु महिला मेरी गांड। हम मुझे हमेशा लगता था कि उसके बारे में कुछ ठीक नहीं है। वह हमेशा देर रात वापस आती है और ज़्यादातर समय गायब रहती है। मैंने सोचा था कि यह केवल इसलिए था क्योंकि उसका जीवन नीरस था और वह पुरुषों के साथ खिलवाड़ कर रही थी, लेकिन अब मुझे एहसास हुआ कि वह सिर्फ़ पुरुषों के साथ फ्लर्ट नहीं करती, वह एक आदमखोर राक्षस भी है। पुरुषों के समूह के पीछे एक अपेक्षाकृत मोटी महिला ने ज़ोर से चिल्लाया। औरत, क्या तुमने सच में उसे एक आदमी को खाते हुए देखा है? बाकी युवतियों के शब्द सुनकर चेहरे पीले पड़ गए थे। कई महिलाओं ने टाउन हॉल तक किसानों के समूह का अनुसरण किया था। वे चौंक गए जब उन्हें पता चला कि यू शशि ही पतिव्रता थी। बेशक क्या आपको सड़कों पर शराबी याद है? क्या वह लापता होने से पहले हमेशा उसके घर नहीं गया था? वह आदमी अब भी लापता है। वह उस राक्षस के पेट के अलावा और कहाँ हो सकता है?
मोटी औरत ने कहा। हाँ, वह सही कह रही है, पियक्कड़ यू शीशी के लापता होने से पहले अक्सर उससे मिलने आता था। ओह माय, उसके जैसी महिला लोगों को क्यों खाएगी? वह पतंगे वाली महिला है, वह रूपांतरित हो सकती है। प्रिय, ऐसा मत कहो। यू शीशी ऐसा क्यों करेगी? एक बार जब हम दूर थे तो हमारा बच्चा फिसल गया और नाले में गिर गया। यह यू शीशी था जिसने उसकी जान बचाई। गुआन पिंग ने कहा। हम, क्या तुम गंभीरता से राक्षस की ओर से समझाने की कोशिश कर रहे हो? क्या हम सब नहीं जानते थे कि बच्चे उसके साथ घूमना पसंद करते हैं? देखो उनके साथ क्या हुआ, उसने उन सबको जहर दे दिया। वह इस समय सिर्फ नाटक कर रही है, वह बस हम सभी को मारने के अपने मौके का इंतजार कर रही है। मोटा महिला वांग तियानहुआ ने घोषित किया। हाँ, वह सही है, कस्बों और गांवों के बच्चे उसके साथ घूमना पसंद करते हैं। उनके बीमार होने का कारण वही होना चाहिए। कोशिश मत करो और मुझे रोको, मैं अभी उसे मौत के घाट उतार दूंगा। खून से सनी आंखों वाली एक महिला कैंची की एक जोड़ी लेकर आगे बढ़ी। आसपास कई सिटी हंटर्स नहीं थे, इसलिए उन्हें शहर के लोगों को शांत करने में मुश्किल हो रही थी। यू शीशी ने भावशून्य होकर लोगों को देखा। जब महिला ने कैंची से वार करने की कोशिश की तो नीले रेशम के तार अचानक उसमें से निकल आए और उसे एक कोकून की तरह घेर लिया। कैंची रेशम पर उतरी, लेकिन वे एक इंच भी आगे नहीं बढ़ सके। नीला रेशम थोड़ा पारदर्शी था। लोग अभी भी यूशीशी का पीला चेहरा देख सकते थे। कृपया शांत हो जाओ। अगर आप अपने बच्चों की गंभीरता से परवाह करते हैं तो यहाँ हंगामा करना बंद करें। हम अभी भी यह पता लगाने की कोशिश कर रहे हैं कि क्या बच्चों को अभिशाप के तहत रखा गया है। यदि यह एक श्राप है तो हम उसे मारकर इससे छुटकारा पा सकते हैं, लेकिन यदि यह कुछ और है तो उसके माध्यम से बच्चों को बचाने का कोई रास्ता नहीं मिलने पर बच्चों को खतरा होगा। फेंग गुआंगकुओ चिल्लाया। अधिक सिटी हंटर्स जल्द ही दिखाई दिए और क्रुद्ध शहरवासियों को भगा दिया। कप्तान, आपको हमारे बच्चों को बचाना होगा। मेरा केवल एक ही बच्चा है, मैं उसे कुछ नहीं होने दे सकता। बस घर जाओ, तुम केवल हमारी जांच में हस्तक्षेप कर रहे हो, फेंग गुआंगकुओ ने वापसी की। फेंग गुआंगकुओ शहर के लोगों के बीच काफी लोकप्रिय थे। जब भी टोंगजियांग में कुछ हुआ तो उसने शहर की बहुत मदद की थी। भीड़ सांस रोककर बड़बड़ाते हुए चली गई। आदर्श यह सब देखकर अवाक रह गए। क्या यह एक प्राचीन नाटक का सामान्य दृश्य नहीं था? गांव के पुरुष विशेष रूप से एक सुंदर महिला के प्रति आकर्षित थे, इसलिए गांव की अन्य महिलाएं उससे बहुत ईर्ष्या करती थीं। ऐसे में जब गांव में कुछ होता तो महिलाएं उस खूबसूरत महिला पर राक्षस होने का आरोप लगाते हुए सारा दोष मढ़ देती और सबसे पहले आपदा क्यों हुई इसका कारण। फर्क सिर्फ इतना था कि यूशीशी वास्तव में कोई साधारण इंसान नहीं था। वह पतंगे वाली महिला थी और बीमार पड़ने वाले बच्चों के साथ उसका निश्चित रूप से कुछ लेना देना था। तुम अभी तक यहाँ क्यों हो? आदर्श को देखने के बाद फेंग गुआंगकुओ ने अप्रिय स्वर में पूछा। आदर्श ने जवाब देने से पहले आदमी को अपना हंटर मास्टर बैज और पर्ल इंस्टीट्यूट के मेंटर के रूप में अपनी पहचान का प्रमाण दिखाया। मैं यहाँ एक जांच के लिए हूँ। ऐसा लगता है कि यही कारण है कि पानी बहना बंद हो गया है।
ओह, मुझे आपसे इतनी कम उम्र में हंटर मास्टर बनने की उम्मीद नहीं थी। पर्ल इंस्टीट्यूट के मेंटर की तो बात ही छोड़ दीजिए। माफ़ कीजिए, फेंग गुआंगकुओ ने कहा। क्या मेरे पास उसके साथ कुछ शब्द हो सकते हैं? आदर्श ने पूछा। बिल्कुल, लेकिन मुझे संदेह है कि वह आपको कुछ भी बताने जा रही है। जब भी हम उसके साथ कुछ करने की कोशिश करेंगे, रेशम दिखाई देगा और उसकी रक्षा करेगा, फेंग गुआंगकुओ ने बिप्सी से कहा। आदर्श यू शीशी के पास गया। रेशम अपने आप गायब हो गया था जब यू शीशी खतरे में नहीं था। महिला ने थकी हुई नज़रें उठाईं और आदर्श की तरफ़ देखा। मुझे तुम्हें वापस जंगल में मार देना चाहिए था, आदर्श को देखते ही यू शीशी आग बबूला हो गई। उसने आदर्श की जान बख्श दी थी, लेकिन उसके आश्चर्य की बात यह थी कि उस व्यक्ति ने उसके बजाय सिटी हंटर्स को इसकी सूचना दी थी। तुमने मुझे गलत समझा, मैंने उन्हें कुछ नहीं बताया। मैंने किसी को तुम पर नज़र रखने के लिए भेजा था, लेकिन मैंने शहर के शिकारियों से तुम्हें गिरफ़्तार करने के लिए नहीं कहा था। क्या आप बच्चों के बीमार पड़ने का कारण हैं? आदर्श गंभीरता से पूछा। अगर मैं मर गया तो वे जीवित नहीं रहेंगे, आपके छात्र सहित यू शीशी ने ठंडेपन से कहा। आप ऐसा क्यों कर रहे हो? आदर्श ने पूछा। क्यों यू शीशी अचानक ज़ोर से हंस पड़ी। उसकी मुस्कान ठंडी और भयावह थी। क्या एक दानव प्राणी को मनुष्यों को खाने के लिए किसी कारण की आवश्यकता होती है? आदर्श दंग रह गया। वो सही थी, यदि वह वास्तव में एक दुष्ट प्राणी थी तो उसे मनुष्यों को मारने और खाने के लिए किसी कारण की आवश्यकता नहीं थी। यह उसके स्वभाव का हिस्सा था, ठीक वैसे ही जैसे मनुष्य मांस खाते थे। बच्चों को जाने दो और मैं यह सुनिश्चित करूँगा कि तुम सकुशल निकल जाओ। नहीं तो तुम अपने जीवन के बाकी बंद कर देना होगा, आदर्श ने कहा। हे आपको क्या लगता है कि जब बच्चे मरने वाले हैं तो कौन समझौता करेगा? यू शीशी ने ठंडेपन से कहा। ठीक है, लेकिन तुमने पानी को बहने से क्यों रोका? क्या आप पूरी तोंगजियांग घाटी की खाद्य आपूर्ति को खत्म करने की कोशिश कर रहे हैं? आदर्श ने पूछा। सुरक्षित क्षेत्र में मानव क्षेत्रों की सीमित जगह के कारण भोजन अत्यंत महत्वपूर्ण था। फसलरोपण के लिए उपलब्ध स्थान सीमित था। टोंगजियांग भोजन का एक बड़ा स्रोत था। अगर पानी बहना बंद हो जाए तो यह भोजन के उत्पादन में बहुत बाधा डालेगा। यह सही है। मैं चाहता हूँ कि वे सभी भूखे मर जाएँ। यू शीशी ने कहा। आदर्श ने कहा, आप वास्तव में एक तीक्ष्ण राक्षस हैं, जो टीवी नाटकों में दयालु और शुद्ध दिल होने का दिखावा करते हैं। आदर्श यू शीशी के साथ क्या करना है पता नहीं था। उसके पास अनुसरण करने के लिए कोई अन्य सुराग भी नहीं था। बिना सिर वाली मक्खी की तरह इधर उधर घूमना बेहद कष्टप्रद था, बिना किसी सुराग के कि वह क्या ढूंढ रहा है। सौभाग्य से आदर्श अभी भी उन चीज़ों को देखते हुए शांत रहने में सक्षम था जिनसे वह अतीत में गुजरा था। हालाँकि उनके छात्र उन बच्चों के बारे में बेहद चिंतित थे जो बीमार पड़ गए थे और इस बात की संभावना थी कि वे अपने मिशन को विफल करने जा रहे हैं।
बस वापस जाओ और आराम करो। यहाँ इंतजार करने से ज्यादा मदद नहीं मिलने वाली है, आदर्श ने छात्रों से कहा। रात बहुत हो चुकी थी। छात्र आराम करने चले गए। शहर के शिकारी स्पष्ट रूप से यूशीशी पर नजर रखने वाले थे, इसलिए उसके बारे में बहुत अधिक चिंता करना अनावश्यक था। काओ किनकिन आदर्श के पास तेजी से भागा जब वह अस्पताल से निकलने वाला था। उसने अपना हाथ खींच लिया और कहा, सर, साहब, बाई होंगफेई जाग रही है। वास्तव में आदर्श बहुत खुश था। वह जल्दी से वार्ड में गया और पाया कि बाई होंगफेई वास्तव में जाग रही थी। हल्की पीली अभिव्यक्ति के अलावा वह बिल्कुल सामान्य लग रहा था। सर, मुझे आपको चिंतित करने के लिए खेद है, बाई होंगफेई ने क्षमाप्रार्थी नजर से कहा। यह तब तक ठीक है जब तक आप ठीक हैं। वैसे तुमने चीनी झील पर क्या देखा? आदर्श ने पूछा। कई पतंगे। वे झील की सतह पर बिखरे हुए थे। यही कारण है कि पानी बहना बंद हो गया है, बाई होंगफेई ने तुरंत कहा। अच्छा ऐसा है, आदर्श की आंखें चमक उठीं। पतंगे सतह पर रहकर पानी को बहने से रोक रहे थे। हालांकि जब छात्र जलकुंड की जांच करने जाते थे तो पतंगे उड़ जाते थे, इस प्रकार उन्हें सब कुछ बिल्कुल सामान्य लग रहा था। तो यह पता चला है कि यूशीशी अभी भी इसके लिए जिम्मेदार है। हम बारी बारी से पानी की रखवाली करेंगे। इस तरह वाटर सर्कुलेशन मैजिक फॉर्मेशन को अपने इरादे के अनुसार संचालित करने में सक्षम होना चाहिए, आदर्श ने कहा। हाँ, काम पूरा होने के बाद हम अंत में वापस रिपोर्ट कर सकते हैं। मम बाई होंगफेई, शाबाश। बाई होंगफेई मुस्कुराई, लेकिन जब उसने सुना कि यूशीशी को गिरफ्तार कर लिया गया है तो उसकी मुस्कान सख्त हो गई। आदर्श पानी को बहने देने के लिए बाकी छात्रों के साथ पहाड़ पर गए ताकि डीन जियो का जल परिसंचरण मैजिक फॉर्मेशन सामान्य रूप से काम कर सके। काओ किनकिन उनके साथ नहीं गए। वह बाई होंगफेई की देखभाल के लिए अस्पताल में रुकी थी। बाई होंगफेई काओ किनकिन को सिर्फ अपनी देखभाल करने के लिए देर रात तक जगने नहीं देना चाहती थी। उसने कहा, तुम्हें वापस जाना चाहिए और आराम करना चाहिए, मैं यहाँ बिल्कुल ठीक हूँ। सर ने मुझे आप पर नजर रखने के लिए कहा, काओ किनकिन ने कहा। मैं अभी सो गया। वास्तव में चिंता करने की कोई बात नहीं है। सच कहूं तो मुझे नहीं लगता कि कीट महिला मुझे नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रही है। नहीं तो वह मुझे जंगली जानवरों द्वारा खाए जाने के लिए जंगल में छोड़ सकती थी, है ना? बाई होंगफे ने कहा। हाँ, लेकिन सभी ने कहा कि वह एक आदमखोर राक्षस है, काओ किनकिन ने कहा। आपको वास्तव में वापस जाना चाहिए और आराम करना चाहिए। मैं अभी यहाँ ध्यान करने जा रहा हूँ। मुझे पता है कि कल रात से आपको आराम नहीं मिला है, क्योंकि आप और सर मुझे ढूंढ रहे थे। अपनी आंखों के नीचे काले घेरे को देखो, बाई होंगफेई ने कहा। आह, वास्तव में? लेकिन लेकिन सर ने मुझे आप पर नजर रखने के लिए कहा, काओ किनकिन ने कहा। यह ठीक होने वाला है, आगे बढ़ो। आप बगल के कमरे में भी सो सकते हैं। तुम्हें पूरी रात नहीं जागना चाहिए, बाई होंगफेई ने कहा। ठीक है। काओ किनकिन के चले जाने के बाद बाई होंगफेई यूशीशी के विचारों में व्यस्त थी। बाई होंगफेई ने सुनिश्चित किया कि काओ किनकिन सो गए हैं।
वह जल्दी से बदल गया और देर रात टाउन हॉल के लिए अपना रास्ता बना लिया। टाउन हॉल पर कड़ा पहरा था। बाई होंगफेई ने खुलासा किया कि वह कौन था। सिटी हंटर्स ने उसे रोकने की कोशिश नहीं की। सिटी हंटर्स ने कोई प्रगति नहीं की थी, भले ही उन्होंने उस कीट महिला को पकड़ लिया था जो इसके लिए जिम्मेदार थी। वे उम्मीद कर रहे थे कि बाई होंगफेई को यूशीशी से कुछ जानकारी मिल सकती है। यूशीशी के सामने बाई होंगफेई पहुँची। जब उसने उसके चेहरे पर घिसी पिटी सूरत देखी तो उसे उस पर तरस आया। यह तुम हो, यूशीशी पहली बार बोलने वाली थी जब उसने बाई होंगफेई को देखा। यूशीशी पर बाई होंगफेई की अच्छी छाप थी। वह आदमी आदर्श की तरह चालाक और झूठ से भरा हुआ नहीं था। उसने केवल बाई होंगफेई को सुला दिया था, क्योंकि वह उम्मीद कर रही थी कि बाई होंगफेई अपनी खोज के बारे में किसी को नहीं बताएगी। जो बच्चे बीमार हुए हैं, उनका आपसे कोई लेना देना नहीं है है ना? वरना मैं भी अब नहीं जागती होती, बाई होंगफेई ने ईमानदारी से पूछा। यूशीशी ने अपना सिर नीचे किया और अपने होठों को काट लिया। उसकी प्रतिक्रिया देखकर बाई होंगफेई को पता चल गया था कि कुछ गड़बड़ है। अगर तुम मुझ पर विश्वास करते हो तो मुझे सच बताओ। आप नहीं चाहेंगे कि गरीब बच्चे भी मरें, है ना? बाई होंगफेई ने कहा। मैं किसी को चोट नहीं पहुंचाना चाहता, यू शीशी ने कहा। तो मुझे बताओ कि वे क्यों बीमार पड़ गए हैं और तुम पानी को बहने से क्यों रोक रहे हो? क्या यह इसलिए है क्योंकि पानी तोंगजियांग और शहर के लोगों को खतरे में डाल रहा है? बाई होंगफेई ने पूछा। यू शीशी ने युवक की तरफ़ देखा। उसकी आँखों में नज़र बदल गई। धन्यवाद, हर कोई मुझ पर शक कर रहा है और मुझ पर एक राक्षस होने का आरोप लगा रहा है, फिर भी आप मुझ पर भरोसा करने को तैयार हैं, भले ही मैंने आपको सुला दिया हो, यू शीशी ने कहा। तो सच सच बताओ। आप चिंता न करें, मैं आपकी मदद करने की पूरी कोशिश करूँगी, बाई होंगफेई मुस्कुराई। पानी के कारण बच्चे बीमार हो गए हैं। पानी के स्रोत पर कार्नेलियन हेड स्पाइडर है। इसके जहर का लकवा मारने वाला प्रभाव होता है। मैंने उसे पानी में जहर डालते हुए देखा। विष अत्यंत प्रबल होता है। भले ही जलधारा में बहने के बाद यह पतला हो गया था, फिर भी यह मनुष्यों के लिए हानिकारक है। कस्बे के लोग पानी पी रहे हैं और उनके शरीर कुछ समय बाद बुरी तरह थक जाएँगे। बच्चे सबसे पहले बीमार हुए हैं क्योंकि उनका शरीर कमज़ोर है, यू शीशी ने कहा। आप मुझे बता रहे हैं कि शहर में हर कोई जहरीला है और वयस्कों में अभी तक कोई लक्षण नहीं दिख रहा है क्योंकि वे मज़बूत हैं, बाई होंगफेई ने कहा। बिल्कुल, वह कार्नेलियन हेड स्पाइडर मेरी दास्ता है। मैं इसे बाहर निकालने की योजना के साथ आने की कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन इसने जंगल में बहुत सारे मकड़ी के जाले बिछा दिए हैं। मेरे पतिंगे और अधिक गहराई तक नहीं उड़ सकते थे। नहीं तो मुझे सदियों पहले इससे छुटकारा मिल गया होता। यू शीशी ने कहा, जिसका मतलब है, चूँकि डीन जियो टोंगजियांग में बहने वाले पानी को प्रसारित कर रहा है, यह वास्तव में बच्चों और लोगों को जहर देकर स्थिति को और खराब कर देता है।
मुझे मेंटर को जल्द से जल्द बताना होगा, बाई होंगफेई ने कहा। बाई होंगफेई ने नहीं सोचा था कि स्थिति इतनी गंभीर होगी। सौभाग्य से उसने आने और यूशीशी से सच्चाई पूछने का फैसला किया था क्योंकि वह पूरी स्थिति के बारे में असहज महसूस कर रहा था। अन्यथा वह रहस्य कभी नहीं जान पाता। वैसे आपने मेरे गुरु को रहस्य क्यों नहीं बताया? बाई होंगफेई ने पूछा कि उसे कुछ याद आ रहा है। वह विश्वसनीय नहीं लगता है। इसके अलावा हर कोई मेरे साथ एक राक्षस की तरह व्यवहार कर रहा है क्योंकि मैं पतिव्रता हूं। कौन मुझ पर भरोसा करने को तैयार है? इस कस्बे की महिलाएं लंबे समय से मुझे स्थापित करने का मौका चाहती हैं। वे मुझे शहर से बाहर निकालने के लिए इंतजार नहीं कर सकते थे। अगर मैंने उन्हें बताया कि पानी में कुछ गड़बड़ है तो वे फिर से मुझ पर दोष मढ़ेंगे। यू शीशी ने गहरी सांस ली। आप सही कह रहे हैं, मुझे इसके बजाय डीन जियो को बताना चाहिए, बाई होंगफेई ने कहा। यू शीशी ने अपना सिर हिलाया और कहा, मुझे खुशी है कि आप मुझ पर भरोसा करने को तैयार हैं, लेकिन मुझे विश्वास है कि मेरे पास निर्दोष साबित करने के लिए मेरे पास कोई सबूत होने से पहले ही वे मुझ पर दोष लगाने जा रहे हैं। इसके अलावा मुझे बच्चों की चिंता है। तब तक शायद बहुत देर हो चुकी होगी। तब मुझे क्या करना चाहिए? बाई होंगफेई ने पूछा। पहाड़ की ओर चलें और उत्तर की ओर बढ़ते रहें। आपको एक विशाल गहरे लाल रंग का जंगल मिलेगा जो मकड़ी के जाले से ढका हुआ है। आपको बस मकड़ी के जाले से छुटकारा पाने की जरूरत है और मेरे पतिंगे कार्नेलियन हेड स्पाइडर का ख्याल रखेंगे, यू शीशी ने कहा। लेकिन कार्नेलियन हेड स्पाइडर आपकी दास्ता नहीं है। आपके कई पतंगे मरने वाले हैं, बाई होंगफेई ने कहा। कोई और चारा नहीं है। हमें पहले कार्नेलियन हेड स्पाइडर को बाहर निकालना होगा, यू शीशी ने कहा। यू शीशी के चेहरे पर दृढ़ संकल्प देखकर बाई होंगफेई का दिल कांप उठा। जब लोग आपके साथ इतना कठोर व्यवहार कर रहे हैं, तब भी आप शहर की मदद करने को तैयार हैं। वे पतंगे स्पष्ट रूप से आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण हैं। यू शीशी ने मौन में अपना सिर नीचे कर लिया। उसकी प्रतिक्रिया देखकर बाई होंगफेई को बहुत गुस्सा आया। सच्चाई जानने से पहले शहर के लोगों और शहर के शिकारियों ने उस पर झूठा आरोप क्यों लगाया? यू शीशी वास्तव में असंवेदनशील और हास्यास्पद शहर के लोगों की तुलना में बहुत अधिक दयालु था। हालांकि ऐसा कुछ नहीं था जो वह इसके बारे में कर सके। कई लोगों के लिए समझ की कमी हमेशा एक बड़ी समस्या रही है। और टोंगजियांग में पानी को बहने से रोकना सुनिश्चित करें, यू शीशी ने उसे याद दिलाया। बाई होंगफेई ने कहा, समझ गया। वैसे पहले मैं तुम्हें आजाद कर दूंगी। यू शीशी ने अपना सिर हिलाया। यदि आप मुझे अभी आजाद करते हैं तो हर कोई सोचेगा कि मैं मुख्य अपराधी हूं। आपको बस जंगल में मकड़ी के जाले को फाड़ने की जरूरत है। चाहे लोग मुझसे घृणा करें या मुझसे डरें, मैं यहां से नहीं भागूंगा। यह मेरा घर है, मैं बस इसकी रक्षा करना चाहता हूं। बाई होंगफेई को महिला पर दया आ गई। अब वही एकमात्र व्यक्ति था जो यू शीशी की मदद कर सकता था। मैं वादा करता हूं कि मैं आपकी मदद करूंगा। धन्यवाद। बाई होंगफेई ने तुरंत पहाड़ पर अपना रास्ता बना लिया।
यूशीशी के निर्देशों का पालन करते हुए उन्होंने और गहरा उद्यम किया। उसने जल्द ही भयावह दिखने वाले गहरे लाल जंगल की खोज की जिसका यूशीशी ने उल्लेख किया था। जैसे ही वह उसमें गया, उसने तुरंत अपने चेहरे पर कुछ चिपचिपा महसूस किया। उसने अपना चेहरा पोंछा और महसूस किया कि यह कोई चिपचिपा मकड़ी का जाला था। बाई होंगफेई बहुत खुश थी। ऐसा लग रहा था कि यूशीशी ने उससे झूठ नहीं बोला। वह कुछ और कदम आगे बढ़ा और जल्द ही मकड़ी के जाले पर बहुत सारे नीले पतंगे फंसे हुए मिले। जैसे ही वह गहराई में गया, उसने देखा कि मकड़ी के जाले में बहुत सारे पतंगे एक साथ चिपके हुए हैं। उनमें से ज्यादातर नमूने की तरह लगभग सूख चुके थे। बाई होंगफेई उन्हें देखकर दुखी हुई। यह बहुत संभावना थी कि यूशीशी पतंगों के साथ जबरदस्ती मकड़ी के जालों को तोड़ने की कोशिश कर रही थी, लेकिन उसने उनमें से एक बड़ी संख्या का त्याग कर दिया। तुम अब एस्ट्रिस्क एस्ट्रिस्क के बेटे, मैं कसम खाता हूं कि मैं आज तुम्हें मारने जा रहा हूं। बाई होंगफेई ने अपनी आंखों में एक जानलेवा नजर के साथ मकड़ी के जाले हटा दिए। यह ऐसा था जैसे पतंगे आग में कूद रहे हों और मकड़ी के जाले तोड़ने की कोशिश कर रहे हों। बहुत सारे पतंगे निश्चित रूप से मरने वाले थे। बाई होंगफेई नहीं चाहती थी कि यूशीशी शहर के लिए बहुत अधिक त्याग करे। उसने खुद कार्नेलियन हेड स्पाइडर को मारने का फैसला किया। कहा जा रहा है, जैसा कि उसे बताया गया था, वह मकड़ी के जाले हटाना नहीं भूला। इस तरह पतंगे पानी को टोंगजियांग में बहने से रोकने के लिए रोक सकते हैं। इस बीच आदर्श एक पेड़ के सहारे झुककर चीनी झील पर नजर रख रहा था। वह इस समय गहरे विचारों में था। उसे लग रहा था कि पूरी स्थिति में कुछ अजीब है। सर सर, बाई होंगफेई फिर से गायब है, कॉल में काओ किनकिन चिल्लाया। च एस्ट्रिस्क एस्ट्रिस्क मुझे, वह सिर्फ खुद का व्यवहार क्यों नहीं कर सकता, आदर्श शाप दिया। मुझे चिंता थी कि वह फिर से भाग जाएगा, इसलिए मैंने उसके बैग में एक लोकेटर रखा। महोदय, मुझे लगता है कि वह घने जंगल में है। आपको जाकर देखना चाहिए, काओ किनकिन ने कहा। यह आपका बहुत चालाक था। मैं अभी सिर पर हूं, आदर्श ने कहा।